नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सब लोगों का स्वागत है sihanta ias academy के यूट्यूब चैनल पर। कल हम लोगों ने अपने क्लास के दौरान दिल्ली सल्तनत के सोर्सेस का एक हल्का सा ग्लिम्स लिया था और हमारा फोकस रहा था अमीर खुसरो के ऊपर। आज जब हम अपनी चर्चा को लेकर दोबारा आए हैं तो हमारी चर्चा में एक बार फिर से दिल्ली सल्तनत के इतिहास को जानने के सोर्स पर ही विमर्श केंद्रित होना है। लेकिन आज की चर्चा का सबसे केंद्रीय व्यक्ति को रखा गया है Ziauddin Barani के रूप में। जैसे कल हम लोगों ने अमीर खुसरो के बारे में सांगोपांग अध्ययन किया था, जिसके तहत कि पीटी में, मेंस में, जीएस में, ऑप्शनल में, नेट के एग्जाम में, दुनिया के किसी भी एग्जाम में आप यदि अमीर खुसरो के बारे में कुछ पढ़ना लिखना चाहते हैं तो कल की चर्चा उसके लिए सफिशिएंट है। उसी तरीके से आज जब हम बरनी के बारे में पढ़ रहे हैं तो बरनी को लेकर आप जो कोई भी तैयारी करने वाले लोग हैं, जिस भी एग्जाम की तैयारी करने वाले लोग हैं, उस तैयारी के लिए आज की कक्षा आपको पूर्ण रूप से तैयार कर देगी। तो इसके पहले कि मैं बरनी की ओर चलूं और अन्य तमाम सोर्सेस की ओर चलूं, एक दफ़ा आप सब लोगों का अभिवादन देख लेता हूं। चितरंजन कुमार, सिविल मूवीज, राजकुमार तिवारी, तमाम प्रकार के लोग हैं। ज्ञानेंद्र, चंद्रसेन, ज्योति, संदीप, गौरव, राजकुमार, पप्पू, खुशबू, निकिता, सब लोगों को नमस्कार, सब लोगों को गुड इवनिंग, सब लोगों को खूब सारा आशीर्वाद, सब लोगों का भव्य अभिवादन। राजनाल, जय श्री कृष्णा, जय श्री कृष्णा। हाँ, Rajkumar ji present sir, very good. Roshan Kumar खूब खुश रहिए। मुकेश गुड इवनिंग। नेहा खूब खुश रहिए बेटा। जयकांत गुड इवनिंग। सब लोगों का भव्य स्वागत। कल आप लोगों से कोई बातचीत नहीं कर सका था, तो पहले मैं आज एक दो मिनट तक आप लोगों के साथ इंटरेक्शन कर लेता हूं, उसके बाद फिर हम लोग अपनी चर्चा शुरू करेंगे। Rahul ji good evening. Gyanendra Vishwakarma, कैसे हो सर आप? गर्दा करना है। अच्छा गर्दा करना है। जयकांत।
Pawan Kumar good evening, Ved Prakash good evening, Meenakshi खूब खुश रहिए। चलिए तो अब हम लोग अपनी कक्षा की शुरुआत कर सकते हैं। I am coming Chiranjeev Kumar, yes yes you are most welcome. Tanu Rathore खूब खुश रहिए बेटा। तो क्या है, आज यूट्यूब वालों की नींद उड़ाना है? अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं करना है। सिर्फ मैं आपके गांव, आपके गांव का हूँ, मेरे गांव का सोनू कुमार सोनू मेरे गांव का है। वाह, बहुत स्वागत है तुम्हारा। Prahlad Kumar good evening, good evening. Sagar Kumar ji, Pappu Kumar, आज भी बहुत मज़ा आने वाला है क्लास में, कोशिश तो ज़रूर की जाएगी। ज्ञानेंद्र कुमार विश्वकर्मा, सभी सिहंता परिवार को गुड इवनिंग। हाँ ये बात हुई ना, सिहंता परिवार एक परिवार ही तो है। अभी तक ये लगभग उन्नीस बसंत देख चुका है परिवार, और परिवार का दायरा लगातार बढ़ता जा रहा है। सुषमा पाल खूब खुश रहिए बेटा। Nisha Sharma good evening. Jyoti गर्दा मतलब, अच्छा ज्योति गर्दा मतलब है कि धमाल मचा देना है, ये बात है। गर्दा करने का मतलब है कि किसी भी विषय का आप मल्टी डायमेंशनल डिस्कशन कर दीजिए। महवीश अंजुम गुड इवनिंग बेटा। हिमांशु राज सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, अच्छा धन्यवाद हिमांशु बाबू। तनु श्रीवास्तव आपकी मुस्कुराहट दिव्य बनाती है गुरुजी, थैंक यू बेटा। जयकांत इनफ, अच्छा। चरण स्पर्श जी संदीप, राजकुमार तिवारी जी, अच्छा। गर्दा मतलब जोश high, how is the जोश, hi sir, yes. Pawan Thakur sir Amir Khusro का वीडियो देखना है, कल मैं आधा देख पाया था, देख लेना पूरा। चलिए अब आज की सामान्य बातचीत हमारी कंप्लीट हो गई और बाकी सब लोगों का अभिवादन रहेगा। जो देर से ज्वाइन करेंगे उन सब लोगों को अभी से ही बोल देता हूँ, सब लोगों को राम राम, सब लोगों को राधे राधे, जय श्री कृष्णा, वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय हिंद, आदाब। जिस भी भाषा में, जिस भी लोकेलिटी में आप अपनी अभिवादन की अभिव्यक्तियां जानते हैं, उन सब में आप लोगों का भव्य अभिवादन। लेकिन अब हम लोग अपनी चर्चा की ओर आगे बढ़ते हैं।
चलिए, तो अब हम लोग का सबसे पहला पॉइंट यह होना है कि दिल्ली सल्तनत की जानकारी का स्रोत क्या होगा। कल हम लोगों ने इस विषय पे बात किया था कि एक सोर्स साहित्यिक है, दूसरा पुरातात्विक है। पुरातात्विक के तहत हमने सिक्का, अभिलेख, भवन आदि के बारे में बताया था और साहित्यिक स्रोतों के तहत हमने यह कहा था कि उस दौर का इतिहास जानना है तो आपको अरबी, फारसी, संस्कृत और भारत की अन्य देसी भाषाओं के साहित्य तमाम सोर्सेस से गुजरना पड़ेगा। उन तमाम सोर्सेस से गुजरने के क्रम में आपको डिफरेंट जॉनर का लिटरेरी वर्क मिलेगा। उन डिफरेंट जॉनर्स के अंतर्गत एक जॉनर हिस्टोरिकल है, जिसके तहत उन लोगों ने लिखा है जिन्हें हम इतिहासकार के नाम से जानते हैं। इसके तहत इसामी, मिन्हाज उस-सिराज, Ziauddin Barani और शम्स सिराज अफीफ, सरहिंदी, ऐसे लोगों का नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय है। मैं आज की कक्षा के अंदर जिस एक व्यक्ति के ऊपर केंद्रित रहूंगा वह है Ziauddin Barani. तो बरनी के बारे में यदि आप जानना चाहते हैं तो आपको क्या जानना चाहिए? सबसे पहला पॉइंट हमें यह जानना है कि बरनी का काल क्या था। इतिहास के विद्यार्थी को सबसे पहले यही जानना चाहिए कि आप जिसके बारे में भी पढ़ने जा रहे हो वह कब हुआ। उसके बाद फिर बरनी कहाँ का था। इसके बाद फिर तीसरा पॉइंट यह है कि उसकी पृष्ठभूमि क्या है। कहते हैं कि मनुष्य अपने संदर्भ की संतान होता है। यह बात पूर्ण रूपेण सत्य तो नहीं है, लेकिन यह बात निश्चित तौर पर बहुत हद तक सत्य है। तो यदि आप किसी के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो पहले उसकी पृष्ठभूमि पढ़िए। इसके बाद फिर यह जानना है कि उसकी प्रसिद्धि का आधार क्या है। Why we read him in history, हम उन्हें इतिहास में क्यों पढ़ते हैं। तो प्रसिद्धि का आधार क्या है, इतनी बातों का अध्ययन करने के बाद यह ध्यान रखना है कि हमारी चर्चा में इस विषय को ही केंद्रीय स्थान मिलना है। अब हम पहले आपको इनसे परिचित करा देते हैं कि भाई बरनी का काल क्या है। तो 1285 के साल में बरनी का जन्म हुआ है, यानी बरनी का जन्म जब हुआ है तो वह ऐसे साल में जन्मा है कि जिसके ठीक अगले साल बलबन की मृत्यु हो गई है। बलबन 1286 में मरा है। तो आप ये समझ लीजिए कि कम से कम बरनी ने बलबन को नहीं देखा होगा। ये समझ लीजिए कि बरनी ने बलबन का इतिहास लिखा जरूर है, लेकिन वो कॉन्टेम्प्ररी इतिहास नहीं है। बलबन के गुजर जाने के बाद बाद के काल में लिखा गया है उसके बारे में Ziauddin Barani के द्वारा। अभी मैं बताऊंगा कि Ziauddin Barani ने कब से लेकर कब तक के काल का इतिहास लिखा है, लेकिन बस मैं बलबन के साथ जोड़ दिया इसके नाम को, तो इसलिए ताकि आपको याद रह जाए। हिस्ट्री में याद रखने के लिए रेफरेंस पॉइंट की बड़ी महत्ता होती है। आपको यदि बलबन की मृत्यु का वर्ष मालूम है और ये मालूम है कि उसके ठीक एक साल पहले तो बरनी का जन्म हुआ था, अब उसी में एक लाइन मैंने जोड़ दिया, इसने बलबन को तो नहीं देखा होगा। अब आपको मोटे तौर पर यह याद रह जाएगा। हो सकता है कि आपको ये याद ना रहे कि इसका जन्म 1285 में हुआ था। 85, 84, 83, 82 को हिस्ट्री से कोई खास मतलब नहीं है। आपको कौन सा Ziauddin Barani की जन्म कुंडली बनानी है, आपको मोटे तौर पर पीरियोडिक अंदाजा होना चाहिए। History cares for the period, it does not care for the date. और खास तौर पे आप जैसे विद्यार्थियों के लिए जिन्हें कि इस विषय पर रिसर्च नहीं करना है, तो उनके लिए तो वर्ष का कोई खास मतलब नहीं है। अब ये अंदाजा लग जाएगा आप। फिर इसकी मृत्यु कब हुई है, तो इसकी मृत्यु हुई है 1359 ईस्वी में। 1359 ईस्वी में। ये वह वर्ष है जबकि फिरोज शाह फिरोज शाह तुगलक गद्दी पर बैठा हुआ था। अभी फिरोज शाह तुगलक को सुल्तान बने हुए आठ वर्ष हुए थे और तब Ziauddin Barani की मृत्यु हो गई। यानी कि जन्म जब हुआ था तब बलबन गद्दी पर बैठा हुआ था। बलबन उसके एक साल के बाद मर गया और जब बरनी की मृत्यु हुई तब फिरोज शाह तुगलक गद्दी पर बैठा हुआ था। अभी बस आठ साल पहले वह गद्दी पर बैठा था, अभी उसे और लंबे समय तक शासन करना था, लेकिन बीच में बरनी की ही मृत्यु हो गई। ठीक है, अब मैं समझता हूं कि साल का अंदाजा लग गया। अब दूसरा मुद्दा है कहाँ। कहाँ का मतलब यह है कि इसका जन्म कहाँ हुआ। तो जन्म तो मेरठ के पास हुआ है, बुलंदशहर से जुड़ा हुआ है वो। अब इसके तहत हम इस तरह की पढ़ाई नहीं करेंगे कि यह हिंदुस्तान में कहाँ कहाँ की यात्राएं किया है, जैसा कि कल हम लोगों ने देखा था अमीर खुसरो में कि अमीर खुसरो बहुत दूर तलक यात्रा किया था, यात्री के तौर पर हिंदुस्तान का लगभग हर हिस्सा वो भ्रमण किया था। तो मैंने उसको पढ़ाने के तौर में ये बताया था कि कहाँ कहाँ गया था। बरनी की वैसी कोई एक्सटेंसिव यात्रा नहीं थी, इसलिए बरनी के बारे में हम वो सारी बातें नहीं करेंगे। जब आपको देखता हूँ तो लगता है क्लास में बैठा हुआ हूँ, इतना हारने के बाद भी लगता है कि कुछ भी असंभव नहीं है। यह ऊर्जा मिलती है आपके दर्शन से। वाह बेटा, तो फिर तो लगे रहना है, और वो जो लगे रहता है जीत उसी की होती है। हारता सिर्फ वो है जो हार मानता है, बाकी जिंदगी तो अपने आप में एक जंग ही है, और जिंदगी में जीत उसी की संभव है जो जिंदगी में जंग करता रहता है। जंगबाजों की ही जीत हो सकती है, क्योंकि कोई ऐसा पड़ाव नहीं आता है जीवन के दौरान कि जहां जंग की समाप्ति हो जाए।
पड़ाव की आयु हमेशा छोटी होती है, यात्रा की आयु लंबी होती है। पूरी जिंदगी एक यात्रा है और हर पड़ाव के बाद एक नई लड़ाई की शुरुआत होती है। अतः ये जीवन का सूत्र है, इसको समझ लो और गांठ बांध के रख लो। लड़ते रहने में ही जीत है। लड़ते रहने में ही जीत है का मतलब है कि जिंदगी दुख और तकलीफों से आज़ाद होके कभी किसी ने जिया ही नहीं, लेकिन जिंदगी उसी ने जिया कि जो जंग करके जिया। कहते हैं धर्मवीर भारती कि मैं कब जिया, मुझे तो जिंदगी ने जिया। पी के बूंद बूंद खाली प्याला सा छोड़ दिया, मैं कब जिया, मुझे तो जिंदगी ने जिया। हाय मैं हूँ वह सूरज जिसे भरी दोपहरी ने छला। तो एक संताप है उनका कि जिन्हें लगता है कि वो नहीं जी रहे हैं, जिंदगी उनको जी रही है। और दूसरी तरफ एज़रा पाउंड ने अपने जीवन के अंत में लिखा है कि मैं अपने जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धि इसी को मानता हूँ कि मेरी ज़िंदगी को मैंने ही जिया, मैंने ज़िंदगी को इतनी शक्ति नहीं दिया कि वो मुझे जिए। मैं करता था, ज़िंदगी को मैंने करता नहीं बनने दिया। ज़िंदगी का मतलब है दुनिया, ज़िंदगी का मतलब है अनिश्चित परिस्थितियां, ज़िंदगी का मतलब है भौतिक संदर्भ। यदि आपने उन सबों को कर्ता बनने दिया तो फिर आप उन सबों के गिरफ्त में होंगे, और आपने खुद को कर्ता बना दिया, let the circumstances come, you will fight. जो जिंदगी में जंग किया वही जिंदगी में कामयाब हो। इसलिए लड़ते रहना ही जिंदगी का सबसे बड़ा सच है और यही जिंदगी के अंत की सबसे बड़ी सरमाया भी। अब देखो पृष्ठभूमि की बात करते हैं। जब पृष्ठभूमि की बात करते हैं तो हम देख रहे हैं कि बरनी एक मुसलमान है, कोई दिक्कत नहीं, सब जानता है। मुसलमान के बाद फिर जाति से तुर्क है। मुसलमानों में कई जातियां हैं, वो तुर्की है और तुर्की लोगों ने ही भारत में पहली बार मुस्लिम सत्ता की स्थापना किया था। इसके बाद तीसरी बात है, वह अभिजात अभिजात पृष्ठभूमि का व्यक्ति है, माने शासक वर्ग से बिलोंग करता है, अमीर वर्ग से बिलोंग करता है। वह कई जनरेशन्स से, कई पीढ़ियों से अमीर वर्ग में शामिल था। इसके बाद फिर देखोगे कि वह सैयद वंश का था। सैयद वही वंश है जिस वंश से पैगंबर मोहम्मद बिलोंग करते थे। इन्हें मुसलमानों के बीच में विशेष सम्मान हासिल होता है। वैसे तो मुसलमानों में कोई ब्राह्मण नहीं है, लेकिन आप सामान्य समझ के ख्याल से चाहें तो इन्हें मुसलमानों का ब्राह्मण कह सकते हैं। सामान्य समझ के ख्याल से ये प्रिस्टली क्लास नहीं है। अब हम आगे चलकर देखें तो आगे की कहानी यह है कि अरुण खूब खुश रहिए, जय हिंद। अब इसके बाद चलकर देखें तो आपको ये बात समझ में आने को है कि वह आदमी धार्मिक पृष्ठभूमि का था, धार्मिक पृष्ठभूमि का था। धार्मिक पृष्ठभूमि का था का मतलब है कि उसने आलिम की तरह ज्ञान हासिल किया था। तरह ज्ञान, ज्ञान माने इल्म, इल्म हासिल किया था। इल्म से ही आलिम शब्द का निर्माण हुआ है। और यदि वह आलिम की तरह ज्ञान हासिल किया है तो इसका मतलब है कि उसने कुरान, हदीस, इज्मा, कयास, इन सबों का भी अध्ययन किया है। ये कुरान क्या है, ये हदीस क्या है, ये इज्मा क्या है, ये कयास क्या है, इन सब विषयों पर मैं अभी आपके क्लास में ज़्यादा नहीं बोलूँगा, क्योंकि इस्लाम के ऊपर मैंने आपके समक्ष दो वीडियो रखा है। आप चाहें तो पीछे के क्लासेस में जाकर पलट कर देख सकते हैं। लेकिन तत्काल बस इतनी ही बात की इनको संयुक्त कर दीजिए तो इन्हीं से शरीयत का निर्माण होता है।
ये शरीयत इस्लामी कानून का आधार है और बर्नी ने इनका अध्ययन किया था। इसके अतिरिक्त बर्नी का अगला जो बैकग्राउंड है वो यह कि यहाँ तक का बैकग्राउंड आपने देख लिया होगा। अब मैं इसको आगे ले चलता हूँ। फिर बर्नी की जो पृष्ठभूमि का अगला पक्ष है कि वह एक तरफ जहां शरीयत का अध्ययन किया है, वहीं वह राजनीति, प्रशासन, अर्थव्यवस्था और इतिहास का गहरा ज्ञान पाया था, गहरा ज्ञान पाया था। तो he was a scholar of versatility. वह एक नहीं अनेक विषयों को बहुत अधिकार पूर्वक पढ़ा था और जानता था उन्हें, और उनके ऊपर वह बहुत गहराई में जाकर चिंतन मनन कर पाता था। तो इस तरीके से आप देखो कि बर्नी की पृष्ठभूमि क्लियर हो चुकी है। अब मैं यह कह सकता हूं कि बर्नी का काल क्लियर है, बर्नी का क्षेत्र क्लियर है और बर्नी की वो पृष्ठभूमि क्लियर है जिसमें कि आगे चलकर वह वैसा कुछ काम करेगा कि जिसके कारण वह प्रसिद्ध हो सका। तो पृष्ठभूमि के तहत यही कि वह मुसलमान है, तुर्की जाति का है, अभिजात पृष्ठभूमि से बिलोंग करता है, कई सारी पीढ़ियों से वह शासन की सेवाओं में अपने पूर्वजों से उसने शासन की सेवाओं की पृष्ठभूमि प्राप्त किया है, तो कई सारी पीढ़ियों से शासन की सेवाओं में उसके घर वाले रहे हैं, बड़े-बड़े पदों पर रहे हैं। तो इसलिए वह शुरुआती दौर से ही शासन की नज़दीकियों का लाभ उठाकर उनसे जितनी भी संभव संभावनाएं हो सकती थी उन्नति की, उसे वो अवेल कर लिया। फिर सैयद है, धार्मिक पृष्ठभूमि है उसके अध्ययन की, आलिम की तरह पढ़ाई किया है, शरीयत का अध्ययन किया है, लेकिन सिर्फ शरीयत का अध्ययन नहीं किया है। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो कि आलिम हैं लेकिन उन्होंने शरीयत के अलावे और सारी चीज़ों का अध्ययन नहीं किया है। तो जब वो बात करेंगे तो उनके बातों में एक तंग दायरा होता है। इसकी बातों का दायरा उतना तंग नहीं है, क्योंकि उसने राजनीति का, प्रशासन का, इकोनॉमिक्स का, हिस्ट्री का, सबका अध्ययन किया है। इसलिए जब वो शरीयत से जोड़कर भी उनकी चर्चा करेगा तो वह बहुत ही अधिक वर्सेटाइल लगेगा। अब बैकग्राउंड की कहानी पूरी, इसे मिटा देता हूं और मैं आपको सीधे सीधे उस भूमि पर ले चलता हूं जिसके लिए वह प्रसिद्ध हुआ। तो उसकी प्रसिद्धि का आधार क्या है, क्यों वह ख्यातिनाम हुआ, क्यों वह प्रसिद्ध हुआ। तो अब देखते हैं कि उसकी प्रसिद्धि का एक आधार यह है कि वह पैगंबर मोहम्मद का बायोग्राफी लिखा, पैगंबर मोहम्मद की बायोग्राफी लिखा, उनका जीवन चरित्र लिखा, जीवन चरित्र। उसके बाद फिर उसकी ख्याति का एक दूसरा आधार यह है कि वह एक माफीनामा लिखा है। माफीनामा एक ऐसी किताब है जिसमें कि वह ये कह रहा है कि शरीयत के मुताबिक जीवन जीना चाहिए, यही सबसे उत्तम उपाय है, लेकिन उसके मुताबिक जीवन मैं भी नहीं जी सका और जिनके साथ मैं रहा वो भी नहीं जी सके, जिन दरबारों में मैं रहा वो भी नहीं जिए। तो ऐसी स्थिति में फिर वह खुदा के सामने अपनी ओर से एक अर्जी लगाता है। तो इस तरह की ये किताब लिख रहा है। इसके बाद फिर इन दोनों किताबों से ज़्यादा प्रसिद्धि जिस किताब के लिए है, मैं अब उस किताब की ओर आता हूँ, वह है फतवा ए जहांदारी, फतवा ए जहांदारी, ये उसकी बहुत अधिक चर्चित किताब है। फतवा ए जहांदारी में सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा जहांदारी क्या है। तो जहांदारी माने राजव्यवस्था को ही, मतलब एक होता है दीनदारी, माने धार्मिक जीवन पद्धति की बातें जब हो तो दीनदारी की बातें हैं, जब लौकिक बातें हों तो दुनियादारी की बातें हैं, जब शासन संबंधी बातें हों तो जहांदारी होती। तो जहांदारी और फतवा मतलब निर्णय। किसी भी विषय से संबंधित विमर्श के अंत में आप उसके राइट एंड रॉन्ग को लेकर एक जजमेंट देते हैं, वही है फतवा। फतवा का मतलब कोई आदेश नहीं होता है। ये लोकल पॉपुलर साइकोलॉजी में यह बात बैठ सी गई है कि फतवा जारी हुआ है का मतलब है कि या तो आदेश जारी हुआ है किसी शक्तिशाली मुस्लिम लीडर का, या तो आवाहन हुआ है किसी बड़े मुहिम का। दोनों में से कोई भी बात सत्य नहीं है। फतवा का मतलब होता है निर्णय देना। किसी भी विषय विशेष के ऊपर यदि विमर्श हो रहा हो तो उसमें आप यदि उसके विचारक हैं तो आप बताएंगे कि मेरे ख्याल से ऐसा ठीक है, ये होना चाहिए। यही है फतवा। तो उसकी किताब का नाम है फतवा ए जहांदारी। यह पुस्तक बेसिकली राजनीति के संदर्भ में उसकी विचारधारा और शासक वर्ग के लिए मार्गदर्शन करने वाली है। यह पुस्तक राजनीति संबंधित उसकी विचारधारा की अभिव्यक्ति करती है।
विचारधारा की अभिव्यक्ति करती है और शासक वर्ग के लिए मार्गदर्शन करने का भी काम करती है। शासक वर्ग को कौन से रास्ते पर चलना चाहिए। इसके अंतर्गत थोड़ी गहराई से मैं उतरूंगा, अभी इस विषय के ऊपर ज़्यादा गहराई में नहीं जाऊंगा। दो ही किताबों पे चर्चा चलेगी, फतवा जहांदारी और एक चौथी किताब जो मैं अब लेकर आने वाला हूं। इनके बारे में कोई खास आवश्यकता नहीं है। और भी कुछ किताबें हैं जो बरनी ने लिखा है, उन सब की भी ज़रूरत नहीं है। बरनी की जो चौथी किताब है, फोर्थ, फोर्थ माने जिनकी चर्चा मैं कर रहा हूं, बरनी ने किताब तो दर्जन भर से ज़्यादा लिखा है, मैं जिनकी चर्चा कर रहा हूं वो चौथी किताब जो बरनी के जीवन की अंतिम किताब है और जो बरनी की प्रसिद्धि की मूल किताब है, जिसके लिए बरनी को हम पढ़ते हैं मोटे तौर पर, वो चौथी किताब है तारीख है फिरोज शाही। तारीख है फिरोज शाही। तो आप ये ध्यान रखना कि जब कभी कोई शब्द तारीख से मिलता जुलता नजर आए तो समझना कि वह इतिहास की ओर इशारा कर रहा है। अब किसी की किताब का नाम यदि तारीख से आरंभ हो रहा हो तो समझ लेना कि वो इतिहास की किताब है। सामान्य तौर पर 99% केस में आपकी बात सही निकलेगी। तारीख फिरोज शाही में अब क्या ये किताब फिरोज शाह के ऊपर है? तो ऐसी कोई बात नहीं है। फिरोज शाह को समर्पित है ये बुक, फिरोज शाह को समर्पित है ये बुक। तारीख फिरोज शाही नाम से दो किताबें मिलेंगी आपको, एक बरनी ने लिखा है और एक शम्स सिराज अफीफ ने लिखा है, अफीफ ने लिखा है। दोनों की किताब इतिहास की है। तारीख लिखते, माफ करिए, तारीख, दोनों की किताब जो है वह तारीख की किताब है, तारीख की किताब है, और दोनों ने ही अपनी किताब समर्पित किया है फिरोज शाह को, फिरोज शाह तुगलक को, तो इसीलिए दोनों की किताब का सेम नाम है, तारीख फिरोज शाही। तो आपको यह समझना है कि बरनी की ख्याति का यदि कोई एक मूल आधार खोजा जाए तो वह है तारीख फिरोज शाही। तारीख फिरोज शाही कंप्लीट हुई है तेरह सौ संतावन में।
तेरह सौ सत्तावन में जब उसकी ये किताब कंप्लीट हुई है तो यहाँ पर भी मैं एक बैकग्राउंड दूंगा। उस बैकग्राउंड के बारे में इसलिए बताना ज़रूरी है क्योंकि तब आपको तारीख फिरोज शाही में उसके लेखन के पीछे का जो भी पूर्वाग्रह वगैरह है उसको समझने में थोड़ी सहायता मिलेगी। तो तेरह सौ सत्तावन में तारीख फिरोज शाही तैयार हुई है। यह फिरोज शाह तुगलक के शासन का छठा साल था। फिरोज शाह तुगलक के शासन का छठा साल था। यहीं तक का विवरण है इसमें। कई बार आपने किताबों में पढ़ा होगा कि इसने फिरोज शाह तुगलक के शासन के छठे साल तक का वर्णन किया है। तो छठे साल तक का वर्णन किया है कि मतलब है कि इसी साल इसकी किताब कंप्लीट हुई है। जिस समय इसकी किताब कंप्लीट हुई थी, he was very very old man, और उसके दो साल के बाद में उसकी मृत्यु ही हो गई है। तो इसी वजह से इसकी किताब में फिरोज शाह तुगलक के शासन के छठे साल तक का ही कवरेज है। फिर हम ये देखते हैं कि उसके बाद फिरोज शाह तुगलक के छठे साल के शासन के बाद के काल का वर्णन शम्स सिराज अफीफ ने किया है। उसने फिरोज शाह तुगलक के बाद के वर्षों का वर्णन तो किया ही, उसके अतिरिक्त फिरोज शाह तुगलक के जो उत्तराधिकारी थे उन लोगों के जीवन काल में क्या क्या हुआ उसका वर्णन किया। उसके बाद फिर तैमूर लंग का हमला हुआ है, उस हमले ने कैसे दिल्ली को तहस नहस किया है, कैसे लोगों के जीवन में बदहाली ला दिया है, इन सब का वर्णन किया है। तो शम्से फिरा शम्से सिराज अफीफ ने बाद के काल का वर्णन किया है। अभी एक अलग तरह की पृष्ठभूमि जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं वो ये कि बर्नी जेल में था, जेल में था जब वो किताब लिख रहा था। He was a captive. शायद फिरोज शाह तुगलक। शायद फिरोज शाह तुगलक के बजाय यह किसी और को गद्दी पर बिठाने में इंटरेस्टेड रहा होगा और इस बात की भनक फिरोज शाह तुगलक को लग गई होगी, तो गद्दी पर बैठने के बाद फिरोज शाह तुगलक ने इसको दरबार से निकाल दिया। दरबार में ये पहले से मौजूद था। मोहम्मद बिन तुगलक के शासन के दौरान सत्रह वर्षों तक जियाउद्दीन बरनी उसका मित्र था। नदीम शब्द का इस्तेमाल होता है। नदीम फारसी शब्द है। कभी भी पीटी के एग्जाम में पूछा जा सकता है कि नदीम का मतलब क्या है। उस समय शासक के बीच में यह चलन हुआ करता था कि वह अपने समय के किसी विद्वान आदमी को, किसी फिलोसोफर टाइप के आदमी को, किसी बड़े साहित्यकार वगैरह को अपना मित्र बना लेते थे और ये मित्र उनके ज्ञान में भी वृद्धि करते रहते थे, उनका एडवाइज़र भी हो जाते थे, उनको और भी तर, कई तरीकों से वो इंटरटेन करते थे। तो जियाउद्दीन बरनी को नदीम बनाया था मोहम्मद बिन तुगलक ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने। और जब कोई सुल्तान का नदीम रहा हो तो नेचुरली वह हाई प्रोफाइल माना जाएगा और आज के डेट में वह सभी प्रकार की सुख सुविधाओं से, पद से आदि से वंचित है। तो उसने अपनी किताब में बताया भी है कि मैं जिस मानसिक दशा से ग्रस्त हूँ उस मानसिक दशा की अभिव्यक्ति मेरी रचना में हो जाती है। आप उसकी पंक्ति को एज it is सुन लीजिए तो आप देखेंगे कि वो कहता है, the despair that is in my heart flows in tears of blood from my eyes, drips from my pen and stains the paper. मैं जिस मानसिक पीड़ा के दौर से गुजर रहा हूँ वह आंसू बनकर मेरी आंखों से ढलकता है और स्याही बनकर मेरी कलम से निकलता है और कागज़ को अपने आप रंग देता है।
ये इस प्रकार के दुख दारिद्र्य की बात कर रहा है, हालांकि ऐसी दरिद्रता के लायक कोई बात उसके जीवन में आई नहीं थी, उसकी ऐसी कोई बहुत बड़ी कठिनाई ही नहीं, लेकिन फिर भी वह इतनी ज़्यादा पीड़ा क्यों महसूस कर रहा है, मैं उसकी चर्चा कुछ देर के बाद करूंगा। लेकिन हाँ, कुछ तो परेशानी है उसके जीवन में। जो परेशानी है वो यही कि सुख सुविधाओं में जिया हुआ आदमी उनसे वंचित है। अमीर वर्ग, अभिजात वर्ग का हिस्सा रहा हुआ आदमी आज उससे दूर है। इसके बाद अब आपको ये अंदाजा लगेगा कि वह फिरोज शाह तुगलक को खुश करना चाह रहा था, मस्का लगा रहा था। फिरोज शाह तुगलक को खुश करना चाहता था, उसको मस्का लगाता था। वो फिरोज शाह तुगलक को आदर्श सुल्तान कहेगा, फिरोज शाह तुगलक के काल में लोगों का जीवन खुशहाल है, इस तरह की बातें करेगा। फिरोज शाह तुगलक के शासन की जो नीतियां हैं वो इस्लाम के बिल्कुल करीब है, उसके अनुकूल है, वो इस तरह की बातें करेगा। एक तरीके से वह फिरोज शाह तुगलक को सिग्नल दे रहा था कि अब हमको फिर से दरबार में सम्मान और सुविधा का पात्र समझा जाए। तो ये भी एक तरह की पृष्ठभूमि है जिसका असर उसकी किताब पर आपको दिखाई दे देगा। ठीक है, है। चलिए, सब लोगों का अभिवादन जो बाद में जुड़े हैं उन लोगों का भी, लेकिन अब मैं आप लोगों का कोई बहुत वैलिड सवाल होगा तो आप सवाल पूछिएगा, मैं उस सवाल को डील कर दूंगा। लेकिन इसके अलावे अभिवादन वाले जितने भी आपके कमेंट्स आएंगे उन सबों को हृदय से स्वीकार करता जाऊंगा, चेहरे पे उसकी अभिव्यक्ति होते जाएगी, लेकिन जुबान पे मैं बार-बार अभिव्यक्तियां लाऊंगा तो पढ़ने की और पढ़ाने की जो गति है वो बाधित हो जाएगी। इस वजह से आप भी इसको समझ लीजिएगा और आगे बढ़ते हैं। भूपेंद्र कुमार जी, चित्रसेन, अनुराग, चंचल, शैलेंद्र, प्रकाश, शालिनी, कमलेश, पीके, सब लोगों को नमस्कार। बात अब खत्म हो गई। अरुण, चलिए अब आगे।
अब आगे में हम सबसे पहले मुद्दा उठाते हैं फतवा ए जहांदारी का। फतवा ए जहांदारी का ये मैं बता चुका हूं कि फतवा ए जहांदारी राजनीतिक विचारधारा पर आधारित उसकी किताब है। तो क्या है, मनीराम सर जी इवनिंग में जोधपुर में कोचिंग ली थी और अब लेक्चरर हूँ। वाह मनीराम जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको, बहुत बहुत शुभकामना। And I am absolutely confident that you will be a very very good teacher, very very good lecturer. किस कॉलेज में है कभी बताइएगा मुझे। Surya Gupta please provide crash course. Crash course तो हमारे यहाँ चलता ही रहता है सूर्य बाबू, लगातार चलता रहा है, कई साल से चल रहा है। चलिए, क्या है शैलेंद्र धाकड़ सर जीएस के लिए स्टार्ट करना क्लास हंड्रेड परसेंट शुरू करूंगा शैलेंद्र बाबू, हंड्रेड परसेंट जीएस के लिए क्लास शुरू करूंगा और जल्द ही सूचना मिलेगी आप लोगों को। तो चलिए आगे करते हैं। सर प्लीज यूपीपीसीएस प्री को ध्यान में रखकर क्लास लाइए, आपकी महान दया होगी। प्रकाश पांडे, पक्का प्रकाश बाबू, देखते हैं, प्लान करता हूँ, कोई ना कोई चीज़ शुरू करने का प्लान है, जरूर आएगा। चलिए शुरू करिए। फतवा जहांदारी। तो फतवा जहांदारी में success academy for competition, good evening Babu, good evening. फतवा जहांदारी, फतवा जहांदारी के बारे में बता चुका हूं कि यह राजनीतिक विचारधारा की पुस्तक थी, राजनीतिक विचारधारा की पुस्तक थी। मैं इस शब्द का अर्थ भी एक्सप्लेन कर चुका हूं, तो उसके आगे बढ़ता हूं। उसके आगे की ओर जब चलते हैं, क्या तन्नू श्रीवास्तव सर एथिक्स के विषय में भी ऐतिहासिक विचार करिए। पक्का करेंगे बेटा, एथिक्स तो मेरे दिल के काफ़ी करीब है, तो इसलिए हंड्रेड परसेंट एथिक्स के ऊपर बात करेंगे। तो लेकिन अभी बस चलते हैं हम लोग पॉलिटिक्स की ओर, फतवा जहांदारी के पॉलिटिक्स की ओर चलते हैं। अच्छा, आप मेरे दस घंटे वाले क्लास के स्टूडेंट रहे हैं, वाह। हाँ, इसके लिए आपको निर्मल जी जो उत्कर्ष वाले हैं उनको भी धन्यवाद देना पड़ेगा। कभी-कभी मैं जोधपुर जाता था और उसमें दस घंटे का मैराथन क्लास होता था। मैं उन बच्चों का बड़ा आभारी हूँ कि जिन्होंने दस घंटा तक मुझे सुन लिया था। चलिए फतवा जहांदारी की बात करते हैं। और फतवा जहांदारी के अंतर्गत जो राजनीतिक विचारधारा की किताब है उसमें कौन-कौन सी बातें कही गई है उसकी ओर चर्चा करते हैं। तो सबसे पहली बात यह कि में कहा गया है कि शरीयत का मार्ग आदर्श मार्ग है, आदर्श मार्ग। शरीयत का मार्ग मतलब कुरान, हदीस, इज्मा, कयास आदि के अंदर जीने का जो रास्ता बताया गया है, उचित अनुचित का जो बोध दिया गया है, वही रास्ता यदि अपनाया जाए जीवन के लिए तो वही सर्वोत्तम उपाय है। अब दूसरी बात क्या है कि किंतु राजनीति राजनीति को देश काल के अनुकूल भी चलना होता है, अनुकूल भी चलना होता है। राजनीति को देश काल के अनुकूल भी चलना होता है। अयूब खान, इंग्लिश मीडियम भी शुरू करिए, पक्का इंग्लिश मीडियम शुरू करूंगा। इंग्लिश मीडियम तो मैं बल्कि शुरू कर भी चुका हूं, कुछ कोर्सेस ऐसे हैं जो इंग्लिश मीडियम में चल रहे हैं, लेकिन मैं ऑप्शनल के फाउंडेशन कोर्स की बात बिल्कुल ही गहराई से सोच रहा हूं और इंग्लिश मीडियम में मैं उस कोर्स को लेकर आऊँगा। ऑफलाइन क्लास कब शुरू होगा शिव जायसवाल? ऑफलाइन क्लास की बात तो सरकार ही बता पाएगी, हम लोग तो इस विषय की कोई जानकारी नहीं रखते हैं। तमाम प्रकार की बातें रोज़ आते रहती है, उन बातों को मैं अब आपके सामने रखूं तो क्या फ़ायदा। 22 जनवरी के दिन दिल्ली सरकार के समाज कल्याण मंत्रालय के मंत्री महोदय से हम लोग की मीटिंग हुई थी। उस मीटिंग में उन्होंने कहा था कि आप लोग खोलने की तैयारी करिए, हम जल्द ही परमिशन देने वाले हैं। अब 22 जनवरी के बाद फिर 22 मार्च आने वाला है, अभी तक परमिशन नहीं आया है। अब गलती उनकी भी नहीं होती है, गलती तो पेंडेमिक की है। अब ये पेंडेमिक यदि बीच में सर उठा लेता है तो फिर मंत्री महोदय क्या करेंगे, सरकार क्या करेगी। हम लोगों से भी पूछा जाएगा तो हम यही कह देंगे कि सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ही कोई ऑर्डर करिएगा, कोई निर्णय लीजिएगा, क्योंकि हम भी नहीं चाहेंगे कि हम क्लास में बच्चों को पढ़ा रहे हैं उनमें से किसी बच्चे को कोई बीमारी हो जाए। यदि ऐसी बात होती है तो बहुत ही दुर्भाग्य की बात हो जाएगी। आर्थिक नुकसान ही है बनिस्पत इसके कि हम किसी बच्चे के जीवन को खतरे में डाल दें। तो व्यावसायिक चीज़ें बहुत अलग है, सामान्य है, जीवन बहुत अमूल्य है। देखो, जब तलक की नहीं शुरू हो ऑफलाइन का क्लास, तब तलक आप लोगों को ये मानकर चलना चाहिए कि ऑनलाइन एक रियलिटी है, उस रियलिटी का रेस्पेक्ट करिए। हम लोगों ने शुरुआती दिनों से ही लगातार अपने बच्चों को ये कहा है कि आप लोग ऑनलाइन क्लास करते रहिए, जब कभी आप।
आपके सामने यह खबर आती है कि ऑफलाइन का क्लास शुरू हो गया, तब आप फिर चुन लीजिएगा अपना विकल्प कि आप ऑनलाइन में रहना चाहते हैं कि आप ऑफलाइन में आना चाहते हैं। हमारा ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों क्लास चलता ही रहेगा। क्योंकि हमारा ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों क्लास चलता रहेगा तो ऐसी स्थिति में आप लोगों को अपने टाइम को ख़राब करने से बचना चाहिए। सर कॉलेज में मेट्रो में नहीं है क्या पेंडेमिक? बेटा पेंडेमिक कहाँ है कहाँ नहीं है ये सब अब मंत्री महोदय जाने, ये सब सरकार जाने। इस विषय पर मैं टीका टिप्पणी करूँ ये मेरे अधिकार क्षेत्र से बाहर की चीज़ है और इस विषय पर टीका टिप्पणी करने का कोई फ़ायदा भी नहीं होगा मेरी ओर से। तो मैं एक बात जानता हूं कि सरकार जिस दिन परमिशन दे देगी मैं उस दिन सरकार के परमिशन के अनुकूल क्लास शुरू कर दूंगा। मैं अकेला नहीं हूं, हमारे जैसे और भी बहुत सारे लोग, दर्जनों दर्जन लोग हैं जो दिल्ली में बड़े बड़े ऑफिस लेकर बैठे हुए हैं, बड़े होर्डिंग और बोर्ड लेकर बैठे हुए हैं, जिनके पास में सैकड़ों हज़ारों स्टूडेंट्स आते हैं। तो उन्हीं लोगों में से एक मैं भी हूं जो सरकार के परमिशन की ओर उम्मीद की निगाह से देख रहे हैं, लेकिन परमिशन अभी नहीं आया है। मार्च पिछले साल बंद हुआ था, इस साल का मार्च चल रहा है। बहुत सारे बच्चे जब ऑफलाइन क्लास शुरू होगा तब हम क्लास करेंगे के इंतज़ार में अपना एक साल खराब कर लिए। मैं इस विषय में इतनी ही सोच रखता हूं कि इंतज़ार से ज़्यादा खराब कोई निर्णय नहीं होता है। इंतज़ार का मतलब इनएक्टिविटी होता है। आपको गिवन सर्कमस्टांस में अपनी ओर से बेस्ट डिसीजन ले लेना चाहिए। आप ऑफलाइन का इंतज़ार करने के बजाय ऑनलाइन में अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजिए। जिस समय ऑफलाइन शुरू होगा उस समय आप ऑफलाइन में कन्वर्ट हो जाइएगा। यदि आपको ऑनलाइन में जिनका कवरेज आपने कर लिया है उनको लेकर भी कुछ कठिनाई आती है तो उसमें भी आप ऑफलाइन का क्लास जब चल रहा होगा तो उस क्लास में बैठ जाइएगा। इससे ज़्यादा छूट आपको और क्या दी जा सकती है। लेकिन waiting is the worst decision. बेटा मैं यूपीपीसीएस के क्रैश कोर्स के बारे में अभी कोई स्टेटमेंट तो नहीं दूंगा, लेकिन मैं इस विषय पर विचार करूंगा। तो शिवम द्विवेदी जी, मैं विचार करूंगा और विचार सीरियसली करूंगा, तो आप मेरे ऑफिस में संपर्क करके हफ्ता दस दिन में जानकारी ले लीजिएगा। अभी तो बेटा मैं इस विषय में और ज़्यादा नहीं बोल पाऊंगा। चलिए, तो मैं ये कह रहा था कि शरीयत का मार्ग आदर्श मार्ग है, किंतु राजनीति को देश काल के अनुकूल भी चलना होता है। ये बात कह रहे हैं कौन? तो ये बात कह रहे हैं बर्नी श्रीमान। इसके बाद फिर बर्नी का और क्या कहना है? बर्नी का कहना है कि राजा के मन में शरीयत का सम्मान रहे और वह राज्य की जरूरत के अनुसार जरूरत के अनुसार जवाबियत माने राजकीय कानून, जवाबियत के तहत शासन चलाते रहे चलाते रहे। शरीयत का कानून माने धार्मिक कानून और जवाबियत का कानून माने राजकीय कानून। राज्य की जरूरत के मुताबिक राजा के द्वारा या सुल्तान के द्वारा जो कानून बने उसी को जवाबियत कहते हैं। तो कहता है शरीयत के प्रति आप सम्मान रखिए, शरीयत के प्रति आप सम्मान रखिए और जवाबियत के मुताबिक आप शासन चला लीजिए। फिर कह रहा है कि अमीरों के मन में सुल्तान के प्रति सम्मान होना चाहिए, सम्मान होना चाहिए और सुल्तान को अमीरों के प्रति सहायक भाव रखना चाहिए, सहायक भाव रखना चाहिए। यानी कि अमीर वर्ग जो है, जो मुस्लिम समाज में शासक वर्ग के लोग होते थे, जिनके बीच में से प्रशासनिक अधिकारी, सैनिक अधिकारी आदि चुने जाते थे, उन सब लोगों को कहा जा रहा है कि तुम सुल्तान के प्रति सम्मान का भाव रखो, उसकी सत्ता को मजबूत करने में योगदान करो। लेकिन सुल्तान को यह कहा जा रहा है कि तुम भी अमीरों को अपनी जूती का नोक न बनाओ, तुम भी उन्हें ठेंगे से न रखो, तुम उनको एडवाइजर के तौर पे, अपनी सत्ता में सहायक के तौर पे उपयोगी के रूप में पहचानो और उनको यथासंभव आदर और सुरक्षा उपलब्ध करवाओ।
तो वो एक ऐसे संबंध की बात कर रहा है कि जिसमें कि अमीर और सुल्तान दोनों एक दूसरे के साथ परस्पर अपनापन के बंधन में बंध जाए। इसके बाद फिर वो कहता है कि सुल्तान जवाबियत की ओर बढ़ते हुए जिस हद तक जिस हद तक शरीयत की उपेक्षा करता है, जिस हद तक शरीयत की उपेक्षा करता है, उसी अनुपात में में उसे इस्लाम को बढ़ावा देने में ही भूमिका निभाना चाहिए, भूमिका निभाना चाहिए। यानी कि आप यदि शरीयत के बजाय जवाबियत के रास्ते पे चल रहे हैं और इस नाते शरीयत की उपेक्षा हो रही है तो आप कॉम्पनसेट कर सकते हैं। और कॉम्पनसेशन किस प्रकार से हो सकता है? तो कॉम्पनसेशन कुछ इस प्रकार से हो सकता है कि आप मिल्क, इनाम, इदरार आदि के माध्यम से इस्लाम के प्रसार में योगदान देने वाले लोगों का संरक्षण कीजिए। आप मदरसे खोलिए, आप इस्लामिक संस्कृति को बढ़ावा देने के तमाम कंस्ट्रक्टिव उपाय खोजते रहिए। इसके बाद वह एक और बात कहता है कि मुस्लिम सुल्तान को गैर मुस्लिम प्रजा के प्रति कैसी नीति अपनानी चाहिए। मुस्लिम सुल्तान को अपनी गैर मुस्लिम प्रजा के प्रति कैसी नीति अपनानी चाहिए? तो अब इसमें देखोगे कि वह व्यवहार और व्यवहार और अपनी आकांक्षा के मध्य द्वंद्व में फंसा हुआ है। व्यवहार और अपनी आकांक्षा के मध्य द्वंद्व में फंसा हुआ है। What he aspires for and what is pragmatic, इनके बीच के द्वंद्व में वह हमेशा रहता है। इधर वह जानता है कि वह मानता भी है, मानता है कि सबको बलपूर्वक मुसलमान नहीं बनाया जा सकता। मुसलमान 20वीं शताब्दी के दौर में भी जाओ के हिंदुस्तान का इतिहास पर हो तो आपको शुरुआती दौर में 20% के आसपास थे। तो आप तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी की कल्पना करके देखिए तो उस समय तो और बहुत कम रहे होंगे। यदि हम चौदहवीं शताब्दी में हिंदुस्तान की कुल आबादी में मुसलमान की आबादी का अनुपात निकालने की कोशिश करें तो मेरा अनुमान है कि वो सात आठ परसेंट से ज़्यादा तो नहीं ही रहा होगा, ये मैक्सिमम होगा। तो क्या ये संभव है कि बची हुई पूरी आबादी को मुसलमान बना दिया जाए? तो बर्नी इस बात को समझ रहा है कि ये संभव नहीं है। हालांकि वो चाहता है कि ऐसा हो, लेकिन वो जानता है और ये मानता है कि ऐसा हो नहीं पाएगा। तो वो मानता है कि ऐसा नहीं हो पाएगा। और दूसरे तरफ देखो तो वह कहता है कि यह सत्ता मुसलमानों की है, सत्ता मुसलमानों की है। पहली बात तो हिंदू को इस सत्ता में कोई भागीदारी नहीं मिलनी चाहिए। दूसरी बात वो ये कहता है कि हिंदू को दिम्मी, को जिम्मी भी लोग बोलते हैं, जिम्मी, हिंदू को दिम्मी या जिम्मी बनाकर जजिया के आधार पर फ्री छोड़ देना भी पर्याप्त नहीं है, पर्याप्त नहीं है। जिम्मी माने उस आबादी को हम जिम्मी या दिम्मी कहते हैं जो आबादी मुसलमानों के ख्याल से मुसलमान नहीं है। मतलब मुसलमान जब भी किसी समाज में आबादी का वर्गीकरण करते हैं तो वह ये कहते हैं कि मुसलमान और गैर मुसलमान दो तबका के लोग हैं। जो गैर मुसलमान हैं, जो तौहीद को नहीं मानते, जो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह के कलमा को नहीं मानते, वो जिम्मी कहलाते हैं या दिम्मी कहलाते हैं। और उनसे ये उम्मीद की गई है कि वो अपनी आय का एक परसेंटेज, जो सामान्यतः एक बटा चालीस हुआ करता था, वो दे देंगे सुल्तान को, शासक को। और यदि आप ऐसा कर देते हैं तो फिर आप अपने धर्म का पालन पोषण करते रहिए। बर्नी कहता है कि ये पर्याप्त नहीं है, बल्कि बर्नी तो ये कहता है कि यदि आपने इतना ही लेकर हिंदुओं को यानी कि जिम्मियों को यदि फ्री कर दिया तो हिंदू शासक और मुस्लिम शासक के बीच का अंतर न के बराबर हुआ। वह और भी कई तरह के उपाय अपनाने के ऊपर बल देता है कि आप कोई उपाय करिए। यदि जबरदस्ती आप हिंदुस्तान के हिंदुओं को मुसलमान नहीं बना सकते, क्योंकि उस समय एक बहुत ऑलरेडी रियलिटी में बता चुका हूं कि आबादी हिंदुओं की असाधारण रूप से ज़्यादा है। उस समय एक कहावत प्रचलित हुआ करता था मुहावरा के तौर पर कि हिंदुस्तान में मुसलमान आटे में नमक की तरह हैं या आटे में बाल की तरह हैं, ये सब खूब शब्द चलता था। तो आटे में बाल की तरह है मतलब इतनी कम संख्या है कि वो कैसे आखिर हिंदुस्तान की इतनी बड़ी आबादी का धर्मांतरण करा सकते हैं। तो बर्नी कहता है कि ठीक है, मैं मानता हूं कि ये नहीं हो सकता है, कुछ और उपाय करिए। वो बहुत और भी तमाम तरह के उपाय अपनाने की बात कर रहा है और कहता है कोई सुल्तान यदि सिर्फ जजिया वसूल करके हिंदुओं को अपने धर्म के पालन करने की छूट दे देता है तो मैं समझता हूं कि हिंदू मुसलमान, हिंदू सुल्तान और मुसलमान सुल्तान के बीच कोई अंतर ही नहीं है।
या आप समझ गए होंगे कि वह बहुत ही कट्टरपंथी किस्म का आदमी था, वो एंटी हिंदू था। ठीक है, अब अगला मुद्दा यह है कि उसके शासन के सिद्धांत में अगला मुद्दा यह शामिल होगा कि वह अभिजातवादी था। वह अभिजातवादी था। मतलब ये देखो कि हिंदू की तुलना में मुसलमान होना श्रेष्ठता की पहचान है बर्नी के मुताबिक, और मुसलमानों के अंतर्गत भी कई कैटेगरीज थे। तो यदि आप सिर्फ मुसलमान हैं तो उस दौर में एक मुसलमान देसी है, एक विदेशी है। देसी का मतलब है कि हिंदू लोग जो धर्मांतरित होकर मुसलमान बन गए वो देसी मुसलमान हो गए, खानजादा लोग कहलाते थे उस समय। और विदेशी का मतलब है जो कि भारत आए हैं बाहर से, इसके अंतर्गत तुर्की हैं, ईरानी हैं, अफगानी हैं या अरब, अरबी लोग हैं। बर्नी इसमें तुर्की को सर्वश्रेष्ठ मानता है, तुर्की को सर्वश्रेष्ठ मानता है क्योंकि वो तुर्की जाति का ही था। तो देखो कि बर्नी धार्मिक भेदभाव के पक्ष में था, धार्मिक भेद के बाद में फिर वह जाति भेद के पक्ष में है। यहां जाति का मतलब रेस है, कास्ट नहीं, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के पक्ष में है। क्या है, बहुत कमेंट्स आ गए उसके बाद। विपिन बाबू, शिवम द्विवेदी, ठीक है बेटा, किस आ, कामदेव खूब खुश रहिए। रश्मि राठी, गुड, गुड इवनिंग बेटा। प्रणव द्विवेदी, औरंगजेब जैसे शासक को इन्होंने ही पथ भ्रमित किया, नहीं तो वह भी बेहतरीन शासक होता। अब औरंगजेब के ऊपर तो हम कभी फिर किसी दिन और डिस्कशन करेंगे, आज मैं विषयांतर नहीं होऊंगा। आशुतोष शुक्ला, आपका ये एहसान हमेशा याद रहेगा सर, जो हम बिना पैसों के होते हुए आपसे पढ़ पा रहे हैं। अरे बेटा क्या बात कर रहे हो आशुतोष, लव you बेटा, गॉड ब्लेस यू। और इस तरह से तो आ, करते ही रहेंगे। आ, मुझे आप जैसे काबिल लोगों के साथ जुड़कर तो खुद ही अच्छा लगता है। थैंक यू बेटा, गॉड ब्लेस यू। चलिए।
धार्मिक भेद को मानता है, जाति भेद को मानता है, और उसके बाद फिर और क्या हम देख रहे हैं कि और वो वंश भेद को मानता है, वंश भेद को। माने अब आपको यह भी समझना है कि सिर्फ और सिर्फ हिंदू विरोधी नहीं था, हिंदुओं के बाद अब मुसलमान में चलो तो तमाम जातियों के विरुद्ध है, वह सिर्फ और सिर्फ तुर्कों के पक्ष में है। तुर्कों में भी चलकर देखो तो वह सिर्फ और सिर्फ ऊंचे कुल खानदान वाले लोग जो कई पीढ़ियों से शासन में बड़े बड़े पदों पर जाते रहे हैं, उनके पक्ष में है। महावीर सिंह जी गुड इवनिंग, तो उनके पक्ष में है। वो ये कहता है कि यदि आप सामान्य कुल के हैं तो आप कुछ भी कर लीजिए, आपके अंदर बड़े कुलीन लोगों के जैसा वर्चू आ ही नहीं सकता। ये उसकी किताब की पंक्ति है। Do whatever you want to do, any amount of effort is not enough to make you virtuous if you do not belong to the upper clan. यदि आप ऊंचे क्लैन से, ऊंचे कुल खानदान से जुड़े हुए नहीं हैं तो आपको जो करना है कर लीजिए, कितना भी परिश्रम करना है कर लीजिए, कितना भी प्रयास करना है कर लीजिए, आपके अंदर वो गुण नहीं आ सकते हैं जो गुण की ऊंचे क्लैन वाले लोगों में है। और ऊंचे क्लैन वाले लोगों में बुराई आ ही नहीं सकती, ऐसी बात कह रहा है बर्नी। तो आप समझिए कि बर्नी किस प्रकार से कुलीनवादी है। ये कुलीनवादी बर्नी कोई अकेला कुलीनवादी नहीं है। आप उस समय यूरोप में भी चल के देखो तो आपको इस तरह की कुलीनता नजर आएगी। आप फ्रांस की क्रांति के पहले फ्रांस की राजनीतिक व्यवस्था को देखिए तो आपको ये बात समझ में आने को है कि फ्रांस में ऊंचे कुल खानदान के लोग ही बड़े बड़े प्रशासनिक पदों पर जाते थे, चाहे सैनिक पद हो चाहे असैनिक पद हो। आप देखोगे कि नेपोलियन के बारे में कहा जाता है कि वह क्रांति की संतान था। Why he is known as the child of the revolution? Because की revolution has ended the uh, condition of uh, privileged classes to be appointed in the administration. Privileged classes जो हैं, जो अभिजात वर्गीय लोग हैं, विशेष अधिकारों से संपन्न वर्गीय लोग जो हैं, उन्हीं लोगों की नियुक्तियां होगी ऊंचे पदों पर, उसकी शर्त का समापन कर दिया।
रेवोल्यूशन ने। And it brought the equality before the law. जब इसने इक्वालिटी बिफोर द लॉ का सिस्टम ला दिया तो सर आपका कंप्लीट कोर्स ऑनलाइन नहीं मिलता क्या? अब कोर्स मिलता है महावीर सिंह जी, आप अपना नंबर यहाँ पर रख दीजिए यदि, या फिर हमारे ऑफिस के लोग आपसे संपर्क कर लेंगे, ऑफिस के लोग आपसे बात कर लेंगे आ, हम लोग का, या फिर आप जाके सिहंता का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ आपको इससे संबंधित सारी जानकारी मिल जाएगी। तो मैं ये बोल रहा हूँ कि आप ये देखने की कोशिश करिए कि फ्रेंच रेवोल्यूशन ने इक्वालिटी को स्टैब्लिश किया, तब जाकर नेपोलियन जैसे सामान्य पृष्ठभूमि का आदमी अपनी असामान्य प्रतिभा के कारण बड़े से बड़े पद पर जाने में कामयाब हुआ। यदि बड़े से बड़े पदों पर जाना है, आपको प्रतिभा चाहिए या कि आपको ऊंचा वंश चाहिए। बर्नी कहता है ऊंचे वंश में है तो प्रतिभा होगी ही, और वंश ऊंचा नहीं है तो प्रतिभा हो ही नहीं सकती। इस तरीके से वो आपको ये अंदाजा लगेगा कि बर्नी का क्या है राजनीतिक सिद्धांत। इतनी चर्चा कर लिया यदि तो हम समझते हैं कि आपके सामने तारीख फिरोजशाही की ओर मुड़ जाने का समय आ चुका है। फतवा जहांदारी की बातें हमारी पूरी हो गई है। यदि हम हल्के से रिवाइज करें फतवा जहांदारी को, तो हम ये देखते हैं कि फतवा जहांदारी में वो ये कह रहा है कि शरीयत का मार्ग ही सबसे अच्छा मार्ग है, लेकिन चूंकि वह एक प्रैग्मेटिक विचारक भी है तो वह जानता है कि राजनीति को देश और काल से तटस्थ करके चलाया नहीं जा सकता, तो इसलिए कहता है कि शरीयत का सम्मान करते हुए आप जवाबियत के मुताबिक शासन चलाइए। फिर कहता है कि अमीरों को चाहिए कि वह सुल्तान के प्रति सम्मान का भाव रखे और सुल्तान को चाहिए कि अमीरों के प्रति भी सहायक भाव रखे। और फिर कह रहा है कि सुल्तान जवाबियत की ओर बढ़ते हुए जिस हद तक शरीयत की उपेक्षा करता है उसी अनुपात में उसे इस्लाम को बढ़ावा देने में भी भूमिका निभानी चाहिए। इसके लिए तमाम उपाय हैं। ये उपाय हो सकता है कि आप मिल्क इनाम इदरार के रास्ते करिए, ये उपाय हो सकता है कि आप मदरसा खोलकर करिए, ये उपाय हो सकता है कि आप मज़ार खोल के करिए, ये उपाय हो सकता है कि आप मकबरा बना के करिए। तमाम उपाय किए जा सकते हैं। अब आपको इधर चलना है कि वो मुस्लिम सुल्तान और गैर मुस्लिम सुल्तान के बीच की तुलना करते हुए कहता है कि यदि आप मुस्लिम सुल्तान हैं तो आपको ये सुनिश्चित करना पड़ेगा कि कोई ना कोई तरीका अपनाइए कि जिसके कारण हिंदुस्तान मुसलमानों का देश बन जाए। जजिया मात्र लगा देने से आपकी बात नहीं बनेगी। कई तरीके हो सकते हैं, वो तरीके खोजते रहिए, तरीके खोजते रहिए। तो वह मानता है कि सबको बलपूर्वक धर्मांतरित नहीं किया जा सकता, लेकिन वो कहता है कि सत्ता मुसलमानों की है, तो इतने भर से काम नहीं चला सकते आप कि आपने एक वर्ग को जिम्मी करार दिया और कहा कि जजिया दे दीजिए। अब उसके बाद फिर देखोगे कि वह हिंदू और मुसलमान के मुद्दे से आगे निकलकर आता है तो अभिजातवादी भी है, और अभिजातवादी का मतलब होता है ऊंचे कुल खानदान और ऊंचे पृष्ठभूमि के लोगों को प्रेफरेंस देने में यकीन रखता है। तो ऐसे में वह मुसलमानों के अंतर्गत फिर कहता है कि तुर्की मुसलमान श्रेष्ठ हैं, तो इसका मतलब है कि देसी मुसलमान हीन हो जाएंगे और विदेशी में भी ईरानी, अफगानी और अरबी मुसलमान पीछे छूट जाएंगे। सिर्फ और सिर्फ तुर्की मूल के विदेशी मुसलमान को वह सबसे काबिल मानता है, और उसके अंतर्गत भी वो ये मानता है कि जो ऊंचे कुल खानदान के लोग हैं वही काबिल लोग हैं, वही गुणी लोग हैं, उन्हीं के अंदर वर्चू होगा। अब इसके बाद हम लोगों को मुड़ जाना है उसकी अगली किताब की ओर। यहाँ तक की बात मिटा देता हूँ। तो अब हमारे सामने में कौन सी किताब आ रही है? तारीख है फिरोज शाही, तारीख है फिरोज शाही। तो तारीख है फिरोज शाही के बाद अंकित सिंह खुश रहिए, राजीव राजपूत खूब खुश रहिए, कामदेव जी खूब खुश रहिए। चलिए, कुछ एक सवाल ऐसे हैं जिनका जवाब हमारे स्टूडेंट ही दे रहे हैं। यही है सिहंता का पारिवारिक स्वरूप। सुषमा पटेल, मलफुजात ग्रंथ क्या है? सुषमा बेटा कल बताया था मलफुजात के बारे में, वैसे जितना मैंने बताया था वो सफिशियंट नहीं है, लेकिन आज मैं उसके ऊपर सफिशियंट चर्चा कर भी नहीं पाऊंगा कि आज का टारगेट बिल्कुल ही फिक्स्ड है कि हमें बरनी के ऊपर ही बात करनी है। तो अब हम तारीख फिरोज शाही की बात करेंगे, और तारीख फिरोज शाही में चलकर देखो तो वह बलबन से लेकर बलबन से लेकर ऑलरेडी आपको बता बता चुका हूं कि ये तारीख फिरोज शाही बेसिकली इतिहास की किताब है, तो इसके इतिहास लेखन का कालखंड क्या है मैं वो बता रहा हूं। बलबन से लेकर फिरोज शाह तुगलक के शासन के छठे साल तक का ब्यौरा दिया है इसने। बलबन से लेकर इसका मतलब है बारह सौ छियासठ से तेरह सौ सत्तावन तक। इसके दौरान आपको यह भी याद रखना चाहिए कि कुछ जानकारी कुछ जानकारी इल्तुतमिश और उसके उत्तराधिकारियों के बारे में भी है, उसके उत्तराधिकारियों के बारे में भी है। कुछ जानकारी तो इल्तुतमिश और उसके उत्तराधिकारियों के बारे में भी है, लेकिन इस पीरियड को उसने प्राइमरली कवर नहीं किया है। बेसिकली वो मिन्हाज उस सिराज, बेसिकली वो मिन्हाज उस सिराज के द्वारा कवर किए गए पीरियड 1260 के बाद के पीरियड के ऊपर लिखना चाह रहा है, और इसीलिए उसने बारह सौ छियासठ से डिटेल का इतिहास लिखा इतिहास लिखा। तो आपके सामने यह स्पष्ट है कि वो मिन्हाज के द्वारा कवर किए गए पीरियड के ऊपर इंटरेस्टेड नहीं है, तो इसलिए उस पीरियड के बारे में थोड़ी मोड़ी जानकारी भले दे देता है रेफरेंस के तौर पर, बैकग्राउंड के तौर पर, लेकिन जिस काल का इतिहास उसने लिखा है उसकी शुरुआत बलबन के शासन पर स्थापित होने से होती है। क्लियर? अब काल के बाद फिर हम क्या कवर करेंगे, क्या है आर्यन मलफुजात सूफी संतों की वार्ता का संकलन। हाँ वो तो सही बात बता दिया। अब अगला पॉइंट है कि थोड़ा पानी पी लें। अब हम देखेंगे कि उसकी शैली कैसी है। उसने कुल ग्यारह अध्यायों में अध्यायों में अपना ब्यौरा दिया है। शम्स सिराज अफीफ कहता है कि बरनी की इच्छा यह थी कि वह एक सौ एक अध्यायों में पूरा का पूरा विस्तृत वर्णन करना चाहते थे, लेकिन उन्होंने इतना नहीं किया, उनको समय नहीं मिला। या आप सोचिए ना कि तारीख फिरोज शाही कंप्लीट किया और उसके दो साल के अंतराल में ही उनकी मृत्यु भी हो गई। तो अब शम्स सिराज अफीफ ने काफ़ी डिटेल डिस्कशन दिया है, उसकी किताब में कुल नब्बे अध्याय है। लेकिन इतिहासकार के रूप में इसकी चर्चा ज़्यादा होती है क्योंकि इसका कालखंड बेसिकली दिल्ली सल्तनत का ऐसा कालखंड है कि जिस दौर में ज़्यादातर प्रोमिनेंट शासक हुए हैं, बलबन से लेकर फिरोज शाह तुगलक तक। तो ये बात हमारी हो चुकी कि कुल ग्यारह अध्याय में वो लिख रहा है। इसके बाद फिर अगला मुद्दा है कि वह किसी भी अध्याय में कोई राजवंश और राजा को लेता है। यहाँ सुल्तान समझिए, सुल्तान को यदि लेता है तो उसके बारे में काफ़ी व्यवस्थित और विस्तृत जानकारी दे देता है। जैसे कि यदि किसी सुल्तान की बात यदि करेगा तो ये बता देगा कि उसका दरबारी कौन-कौन है, दरबारी, विभिन्न अधिकारी कौन-कौन हैं, विभिन्न अधिकारी कौन-कौन हैं। इसके बाद फिर वो उस दौर में जो प्रमुख कलाकार लोग हैं, उस दौर के जो प्रमुख साहित्यकार लोग हैं, उस दौर के जो प्रमुख आलिम हैं और जो अन्य ज्ञानी, विद्वान, संत संत आदि लोग, इन सबों का वो विस्तृत वर्णन कर देगा। तो आपको यदि इतिहास लिखना है और उस काल का इतिहास जानना है तो आप इन संदर्भों में भी कुछ उपयोगी जानकारी प्राप्त कर लेंगे। सिर्फ और सिर्फ सुल्तान, उसकी जीत, उसके शासन, उसकी सत्ता का विकास, उसकी सत्ता का पतन, इतने ही विषयों तक बात नहीं रहती है सीमित। ये सारे लोगों के बारे में भी आपको जानकारी मिल जाती है बर्नी की किताब से। इसके बाद तब अगला मुद्दा है कि वह प्रशासन की संस्था, उसकी कार्यशैली, उसकी कार्यशैली, उसकी विचारधारा, उसके अभिनव प्रयोग, इन सबों के बारे में भी काफी विस्तृत जानकारी देता है, विस्तृत जानकारी देता है। ये बात समझ में आ गई। इसके बाद फिर देखोगे कि उसकी, उसकी भाषा, पहली बात तो भाषा फारसी लिखता है, फारसी, लेकिन बात दूसरी बात यह है कि भाषा रोचक है, रोचक है, भाषा रोचक है।
कभी कभी काव्यात्मक शैली अपना लेता है, काव्यात्मक शैली अपना लेता है। काव्यात्मक शैली का मतलब आप ये मत समझिएगा कि वो कविता लिखता है, लिखता तो गद्यात्मक शैली में ही है। हिस्ट्री की अपनी एक खासियत होती है कि इसको आप काव्य के माध्यम से लिखना चाहेंगे तो आपको वो औपचारिकता, वो डिटेल्ड, वो एनालिसिस, वो फैक्चुअल विस्तार मिल ही नहीं पाएगा। अतः हिस्ट्री के लेखक को गद्यात्मक शैली में ही लिखना होता है। प्राचीन काल के इतिहास लेखन के ऊपर ये आरोप लगता है कि प्राचीन काल के लेखकों ने ज़्यादातर काव्यात्मक शैली में लिखा, इसीलिए उनमें अलंकार की प्रधानता रही, उनमें हिस्ट्री के डिटेल्ड की कमी रही। पर नहीं, लिखता उसे गद्यात्मक शैली में है, लेकिन लिखने की उसकी शैली ऐसी है कि जिसमें कभी-कभी वह लगेगा कि पोएटिक हो गया है। ये उसकी खासियत है, न कि उसकी सीमा है। आप बड़े-बड़े विद्वानों को आज भी लिखते हुए देखिए तो आपको इस शैली में लोग लिखते हुए नजर आ जाएंगे। मैं तो डेविड थॉम्सन वगैरह को जब भी पढ़ता हूं तो मुझे लगता है कि डेविड थॉम्सन यदि हिस्टोरियन नहीं होता तो शायद कभी होता। मैं जब पढ़ता हूं इनको क्या कहते हैं पर्सिवल स्पीयर को, तो पर्सिवल स्पीयर वगैरह के बारे में भी मेरी यही भावना है। आप इस शैली को पहचानिए, यह एक रोचक शैली है कि आप गंभीर बात करते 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 जब समापन की ओर जाते हैं तो आपकी भाषा अचानक ही चमत्कार करने लगती है और यहाँ आपका पाठक आपसे बिल्कुल ही बंध जाता है। आप पाठक को भाषा की रस्सी में बांध लेते हैं, उसके हृदय को बांध लेते हैं। ये कहानी। तो कुल मिलाकर आपके सामने में यह स्पष्ट है कि उसकी भाषा फारसी है, शैली रोचक है, कभी-कभी तो वह काव्यात्मक शैली में लिखता है। इसके बाद तब आगे अब अगला मुद्दा यह है कि इतिहासकार की कसौटी पर किस हद तक उतरता है, किस हद तक।
उतरता है, वह किस हद तक इतिहासकार की कसौटी पे खरा उतरता है, हमें इसे देखना होगा। तो इसको जब देखते हैं तो इतिहासकार की कसौटी यह होती है कि कोई भी आदमी जब लिखे तो तथ्य आधारित लिखे, फिर तथ्य का स्रोत बता दे, फिर स्रोत की प्रामाणिकता की जांच कर ले, स्रोत की प्रामाणिकता की जांच कर ले। इसके बाद वह कालक्रमिक लिखे, फिर उसका क्षेत्र बोध बहुत स्पष्ट रहे, क्षेत्र बोध बहुत स्पष्ट रहे। इसके बाद वह तटस्थ भाव से लिखे, तटस्थ भाव से लिखे, यानी पूर्वाग्रह से मुक्त होकर लिखे, मुक्त होकर लिखे। इसके अलावा वह तथ्यों का ब्यौरा मात्र न दे, मात्र नहीं दे, बल्कि उसकी तार्किक और आलोचनात्मक आलोचनात्मक व्याख्या भी करे। और वह अपने युग के जीवन का बहुआयामी बहुआयामी कवरेज करे।
अपने युग का बहुआयामी कवरेज करे, multi dimensional coverage of his age should be और her age should be there in the book. ये सारी कसौटियां हैं, इन कसौटियों के ऊपर आप यदि खरा होते हैं तो आप इतिहासकार माने जाते हैं। तो अब हम ये देखेंगे कि क्या बर्नी वास्तव में इन कसौटियों पे खरा होता है। हम ये उम्मीद नहीं जगा सकते हैं आपके अंदर कि मैं आपके सामने आज बलबन से लेकर फिरोज शाह तुगलक तक के शासन का पूरा का पूरा इतिहास डिस्कस कर दें, वो पॉसिबल नहीं है। वो तो अलग-अलग क्लासेस में ही संभव होता है। मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बर्नी के लेखन की शैली की बात करूंगा और इसी क्रम में कुछ उदाहरण आ जाएंगे तो उन उदाहरणों से आपका लाभ हो जाएगा। अब देखो कि क्या बर्नी तथ्य आधारित लिखता है। तो सबसे पहले हम इस विषय पर चलकर देखें तथ्य। तो आपको यहां पर बात समझ में आनी है कि शैली तथ्य आधारित है, शैली तथ्य आधारित है। मतलब ऐसे समझो कि हिस्टोरियन जब लिखता है ना तो वो इस तरीके से लिखता है कि ये फैक्ट है, फिर हमने इसको लॉजिक से एनालाइज किया और यहाँ से हमारा कंक्लूजन बन गया। Fact is the father of history. Logic सिर्फ और सिर्फ इस फैक्ट में हिडन हिस्ट्री को डिसफर करता है और कंक्लूजन निकाल देता है। तो आप ये समझिए कि बर्नी भी इसी शैली में लिखता है, वह तथ्य को आधार बनाने की शैली में इतिहास लिखता है। अब दूसरी बात क्या है, किंतु किंतु कई बार वह तथ्य या तो नहीं देता या तो नहीं देता और कई बार बहुत कम तथ्य देता है, बहुत कम तथ्य देता है।
या तो तथ्य देता ही नहीं है या तो तथ्य कम देता है। अब सवाल उठता है कि ऐसा क्यों है, वाई? तो एक कारण तो यह है कि वह पुस्तकालय से दूर है, पुस्तकालय से दूर है, वह आंकड़ों से दूर है, दूर है। तो ऐसे में स्वाभाविक है कि उसके पास में ज़्यादा फैक्ट्स नहीं होंगे। एक दूसरी बात भी है, वह वैचारिक, वैचारिक पक्ष पर ज़्यादा ध्यान देता था, वैचारिक पक्ष पर ज़्यादा ध्यान देता था, क्योंकि उसके अंदर वैचारिक पक्ष को ज़्यादा तवज्जो देने की प्रवृत्ति थी, इसीलिए वह बहुत एनालिटिकल था। लेकिन उसके एनालिसिस में हमें उसका विचार तो दिखता है, लेकिन उसके विचारों के साथ-साथ यदि हम उसका फैक्चुअल बेस खोजेंगे तो वह लैक कर रहा है। वो फतवा ए जहांदारी, फतवा ए जहांदारी की कसौटी पर, फतवा ए जहांदारी की कसौटी पर अपने शासकों को कस रहा है, और जब वो फतवा ए जहांदारी की कसौटी पर अपने शासकों को कस रहा है तो इस क्रम में वह ये कोशिश नहीं करता है कि शासक ने जो भी काम किया है उसको हम फैक्चुअली डिटेल्ड तरीके से डिस्क्राइब कर दें और उसका एनालिसिस करें क्रिटिकल तरीके से। वो इस पैटर्न पे जा ही नहीं रहा है। वो अपनी मर्जी के सब्जेक्ट को चुनता है और उस सब्जेक्ट के एनालिसिस की ओर जाता है और उसमें उसको जहां-जहां कहीं-कहीं फैक्ट याद है वह फैक्ट यूज करता है। इसीलिए खलीक अहमद निज़ामी ने ये लिखा कि वह सिर्फ और सिर्फ उन तथ्यों को ही चुनता है।
जो उसकी आंखों के सामने घटित हुए या फिर जिनका उसके दिमाग पे कोई गहरा इम्पैक्ट था, उसके दिमाग पर कोई गहरी छाप थी, अन्यथा वह तथ्यों से प्रायः दूर ही रहता है। ये उसके इतिहास लेखन की कमी है। और इसका परिणाम क्या निकलेगा? परिणाम यह निकलेगा कि उसकी विश्वसनीयता घट जाती है, विश्वसनीयता घट जाती है। कई बार गलत तथ्य दे दिया है, कई बार गलत तथ्य तथ्य दे दिया है। जो घटना घटी भी नहीं है उस तरह की घटनाओं का वर्णन कर देता है। थियोडाइडिस वगैरह के बारे में बताता है, ऐसी जानकारी देता है थियोडाइडिस के बारे में कि जो जानकारी किसी तथ्य के आधार, किसी तथ्य की कसौटी पे खरा नहीं उतरती है। वह बलबन और हलाकू के बारे में ऐसी ऐसी बातें बताता है जो कभी ऐतिहासिक तथ्यों से पुष्टि ही नहीं हो सकती। वह कालक्रम वगैरह जब बताने लगता है, मैं कालक्रम के ऊपर आता हूं, तत्काल तथ्य वाला छोड़ दे तो कालक्रम एक अलग ही मुद्दा है, तो इसलिए उसी के माध्यम से बेहतर समझेंगे। तथ्य आधारित तो हो ही गया, तो कालक्रम वाला यहाँ है, पहले इसे ही निपटा देता हूं कि वह कालक्रम का सामान्य पालन तो करता है, सामान्य पालन करता है करता है, लेकिन कई बार गलत कालक्रम भी दिया है, कई बार गलत कालक्रम भी दिया है। इसके अलावा आप देखोगे कि वह कई बार कालक्रम दिया ही नहीं है, कालक्रम दिया ही नहीं है। असल बात यह है कि उसके हिस्ट्री राइटिंग के ऊपर, हिस्ट्री राइटिंग पर उसका राजनीतिक विचारक भारी पड़ जाता था, भारी पड़ जाता था। उसके हिस्ट्री राइटिंग पर उसका राजनीतिक विचारक भारी पड़ जाता था। शरीयत का उसका ज्ञान, जवाबियत की उसकी समझ, इन सारी कसौटियों के आधार पर जब वह शासकों की नीतियों की विवेचना करता था तो घटनाओं और घटनाओं के पीछे के फैक्ट, फैक्ट के पीछे के सोर्स, सोर्स के अलावे उन घटनाओं के घटित होने का कालक्रम, इन सबों में उसका मन ही नहीं रमता है। वो एक तरह से जजमेंट करने के लिए बैठा हुआ है और जजमेंट भी एक प्रोफेटिक अंदाज में कर रहा है कि जैसे कि वह कोई उपदेशक रहा हो और वह उपदेशक की तरह ये कह रहा है कि ये होना चाहिए था, ये नहीं हुआ, ये होना चाहिए था, ये नहीं हुआ, और आगे चलकर फिर अपने आगे के युग के लिए वह एक मार्गदर्शन देना चाह रहा है। तो इसीलिए कई सारे लोग इसको डिडेक्टिक, उपदेशात्मक शैली में लिखने वाला लेखक कहते हैं और इतिहासकार को उपदेशक नहीं होना चाहिए। तो यही इसके इतिहास लेखन की कमी नजर आ जाती है। अब यहाँ पर इसे मिटा दिया। फिर हम देखते हैं कि जब तथ्य ही नहीं दे रहा है तो तथ्य का स्रोत क्या देगा। एक तो तथ्य की कमी, ऊपर से जहां कहीं तथ्य दिया है उसमें भी स्रोत नहीं दिया है, और इसके नाते उसके द्वारा जो भी जानकारी दी गई है उसमें प्रामाणिकता की कमी हो जाती है। और इसके बाद एक अगला मुद्दा यह है कि स्रोत की प्रामाणिकता की जांच। ऐसे समझिए कि इतिहासकार जब इतिहास लिखता है तो वह तथ्य के आधार पर लिखता है, तथ्य की तार्किक व्याख्या करता है और निष्कर्ष निकालता है। फिर इधर देखोगे तथ्य के ऊपर जाओ तो तथ्य जब देगा तो तथ्य का स्रोत बताएगा। जैसे मान लो कि हम आपको कह दें कि आज के डेट में हिंदुस्तान में जीडीपी का जो ग्रोथ रेट है वो बीस परसेंट है, तो उसके बाद आप पूछोगे कि अच्छा तो आपको ये जानकारी कहाँ से मिली? मैं कहूँगा व्हाट्सअप मैसेज आया था, फॉरवर्डेड मैसेज था। आप कह दीजिएगा क्या गुरुजी आप भी फंस गए। लेकिन यदि मैं कहूँ कि इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया में है, उसके इस अध्याय में इस पेज पर लिखा हुआ है, आप झट से इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया के उस अध्याय के पेज में जाएंगे, क्योंकि इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया मानक माना जाता है, ऑथेंटिक माना जाता है। तो आपको ये समझना है कि यदि आप किसी की जांच कर रहे हैं कि उसने तथ्य दिया कि नहीं, और आपको पता चला कि तथ्य नहीं दिया, तो इतिहासकार की कसौटी में फेल। यदि आपको पता चला कि तथ्य दिया तो फिर इतने से ही उसको पास मत करिए, फिर कहिए कि भाई साहब आपके इस तथ्य की प्राप्ति कहां से हुई, इस तथ्य का सोर्स क्या है, तो सोर्स दे। उसके बाद यदि सोर्स किसी ने बता दिया तो भी इतने पे पास मत करिए, उसके बाद कहिए कि किसी स्रोत में जो बात कही गई है उसकी छानबीन किए थे कि नहीं। मान लीजिए कि कोई आदमी ये कह दे कि प्राचीन काल में एरोप्लेन की सुविधाएं थी, ये हुआ उसका दावा। दावे के बाद फिर है क्या कि आपको ये जानकारी कहाँ से मिली, तो बोला हमारी ये जानकारी जो है वह वाल्मीकि के रामायण पर आधारित है। तो वाल्मीकि के रामायण के आधार पर यदि कोई आदमी इस तरीके का दावा कर देगा तो हम उस दावे को सही नहीं मान सकते, क्योंकि वाल्मीकि एक कवि थे, महाकवि थे, उन्होंने अपनी ओर से कुछ कल्पनाएं रखी हैं और उन कल्पनाओं के आधार पर हम ये बात नहीं कह सकते कि उस काल में रियल माने में कोई हवाई सेवा रहती होगी। भाई अब साइकिल नहीं है, मोटरसाइकिल नहीं है, रिक्शा नहीं है, कार नहीं है, तो फिर एरोप्लेन कैसे हो जाएगा? तो कोई कह देगा भगवान की कृपा से संभव है। तो पहली बात तो यह है कि भगवान राम ने तो पुष्पक विमान शुरुआत किया नहीं था, वो तो पहले कुबेर के पास में था, फिर रावण के पास में आया था। कुछ सुपर नेचुरल फोर्सेस के माध्यम से यह संभव है। सुपर नेचुरल फोर्सेस हम लोग के सिलेबस का चीज़ नहीं है। हम लोग हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं और हिस्ट्री का स्टूडेंट जिस भगवान को पढ़ता है अपने कोर्स में, जिस धर्म को पढ़ता है अपने कोर्स में, धर्म की जिस किताब को पढ़ता है अपने कोर्स में, उस किताब को वो भगवान की किताब के तौर पे नहीं पढ़ता है। मेरे सामने कुरान भी है, मेरे सामने वेद भी है, मेरे सामने बाइबल भी है, मैं तीनों को पढ़ा हूँ और मैंने उसे किसी न किसी विचारक की किताब समझ के ही पढ़ा है। हिस्ट्री के स्टूडेंट के तौर पर तो मैं यही कहता हूँ। बाकी मैं भगवान को मानता हूँ, मैं मंदिर जाता हूँ, कोई मस्जिद जाता है, कोई गिरजा जाता है, सबकी अपनी अपनी आस्था है and I respect their belief, I respect their faith and I expect कि लोगों को मेरे फेथ का भी सम्मान करना चाहिए। लेकिन मैं इतिहास के विद्यार्थी के तौर पे जब किसी विषय पे विचार करता हूँ तो उसमें तो मैं एक ही बात जानता हूँ कि God is a child of human being, ईश्वर मनुष्य की बौद्धिक संतान है। असली ईश्वर यदि कोई है तो हमारे पाठ्यक्रम में नहीं है और मेरे अंदर इतनी योग्यता नहीं है कि मैं असली ईश्वर के रूप और गुण के बारे में आपको पढ़ा सकूं। तो फिर आपको किसी सन्यासी के क्लास में जाना चाहिए, किसी संत के क्लास में जाना चाहिए। मैं सन्यासी संत नहीं, मैं सामान्य इतिहास का विद्यार्थी हूँ। इस एंगल को आप यदि समझते हैं तो आपको यह अंदाजा लग जाएगा कि पुष्पक विमान तो पॉसिबल ही नहीं है। तो स्रोत में यदि कोई जानकारी दे भी गई है तो स्रोत की प्रामाणिकता की जांच करो, स्रोत की प्रामाणिकता की जांच करो।
तो फाइनली हम इस बात को समझ रहे हैं कि बर्नी इन तीनों ही मोर्चाओं पे कमजोर था और ये बर्नी के इतिहास लेखन की कमजोरी है और इसलिए बर्नी को हम रिलायबल नहीं मानते कई जगहों पर। अब इसके बाद एक दूसरा मुद्दा क्या नजर आने को है कि जब वो किसी स्रोत की बात कहता भी है ना, स्रोत की बात कहता है कि मैं कोई जानकारी कहां से हासिल किया हूं, कोई जानकारी कहां से हासिल किया हूं, जब ये बात कह रहे होते हैं वो, तो क्या कह रहा है कि मैं ईश्वर से डरने वाले नैतिक जीवन जीने वाले आलिमों और सदाचारियों के माध्यम से ये बात जानता हूं। अब तो ये तो वही वाली बात होगी, कोई कह दे कि वाल्मीकि ने कहा था कि पुष्प विमान हुआ था और ये कह दे क्या वाल्मीकि झूठ बोलेंगे? तो बर्नी कुछ इसी तरीके की बात कर रहा है, अनेक अनेक जगह पर इस तरह की बात कर रहा है और इसलिए बर्नी के सोर्सेस का जो संदर्भ है, जो रेफरेंस है, वो रिलायबल नहीं है, वो हिस्टोरियोसिटी की कसौटी पे खड़ा नहीं उतरता है। हिस्टोरियन किसी को इतना पवित्र नहीं मानता है कि उसके वचन मात्र के आधार पर हम किसी बात को सेंक्टिफाइड करते हैं। वचन का यकीन हिस्ट्री को नहीं है, हिस्ट्री को फैक्ट चाहिए। तो इसलिए आप देखोगे कि बर्नी इस कमी का शिकार है। कई दफा वो खुद को ही कह देता कि मैंने खुद देखा है, खुद ही देखा है। तो भैया तुमने खुद देखा है, हो सकता है नहीं देखा होगा, लिख दिया। ये तो वही वाली बात हो गई कि कोई आदमी अपने अपने अनुभव के आधार पर कुछ कुछ कहना शुरू कर दे तो तुम्हारा अनुभव तो इतिहास नहीं हो सकता है। इसके बाद फिर अगला पॉइंट बर्नी में यह है कि वो किताब जब लिखता है तो अपनी किताब में उसने खुद लिखा है कि मैं इस शपथ के साथ में लिख रहा हूं कि मेरी बात सत्य होनी चाहिए और यदि सत्य नहीं हो तो फिर मुझे मुक्ति न मिले। अब ये कोई बात तो नहीं हुई कि कोई आदमी आज के डेट में जाके कह दे कि मैं गीता के ऊपर हाथ रख के कसम खाता हूं, मैं कुरान के ऊपर हाथ रख के कसम खाता हूं, मैं जो कहूंगा सच कहूंगा, क्या इतने के आधार पर जज साहब उसके पक्ष में निर्णय दे देंगे?
तो इतने के आधार पर किसी ने यदि कोई बात कह दिया हो तो उसके द्वारा कही गई बात को ऐतिहासिक बात नहीं मान सकते। तो बर्नी की किताब में बहुत सारी बातें ऐसी है जिन बातों को ऐतिहासिकता की कसौटी से दूर कहा जाना चाहिए। अब ये बात पूरी हो गई हमारी। अब इसके बाद फिर क्षेत्र बोध का भी बर्नी के इतिहास लेखन में कोई ज़्यादा महत्व नहीं है, क्षेत्र बोध भी उसमें थोड़ा कमज़ोर है। इसके बाद फिर आपको ये समझना पड़ेगा कि बर्नी की रुचि, बर्नी की रुचि राजनीति की घटनाओं पे कम है, घटनाओं पर कम थी। जैसे मान लीजिए कि बलबन से लेकर जलालुद्दीन खिलजी या अलाउद्दीन खिलजी या मुबारक खिलजी या गयासुद्दीन तुगलक, इन सबों के अभियानों के ऊपर यदि कोई कहानी करी जाए तो उस दौर का हिस्टोरिकल फैक्चुअल डिटेल आपको बर्नी की किताब में नहीं मिलेगा। बर्नी का इंटरेस्ट ही नहीं है इस सब विषय पर। बर्नी को लगता है कि हमें राजनीति की संस्थाओं पे लिखना चाहिए। बर्नी राजनीति की व्यवस्था पर लिखता है, के विचार पर लिखता है और उसे फतवा ए जहांदारी, फतवा ए जहांदारी की कसौटी पे कसता है, कसौटी पर कसता है। तो ऐसे स्थिति में आप देखोगे कि यदि अमीर खुसरो नहीं होता ना, तो बहुत सारे सुल्तानों के विजय अभियानों के बारे में लिखने के लिए आपके पास में एविडेंस ही नहीं होता। ये कहानी हो गई। क्या कुछ कमेंट्स आ रहे हैं? कहीं कहीं लग रहा है कि बर्नी व्हाट्सएप यूजर था, लग रहा है कि वो अभी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। ये बर्नी इतिहासकार के वेश में आधा से ज़्यादा उलेमा जैसा लग रहा है। एकदम सही बात है, इतिहासकार के रूप में उलेमा था वो। अभी उलेमा शब्द यूज ना करो, आलिम शब्द यूज करो। उलेमा बहुवचन है आलिम का ही। तो अब आगे।
मैं आपकी बात को ही और पुष्ट करूंगा कुछ तथ्यों से। अभी इधर चल के देखो कि कहता है वो तटस्थ भाव से लिखे और पूर्वाग्रह से मुक्त होकर लिखे। क्या बर्नी तटस्थ भाव से लिख रहा है? क्या बर्नी पूर्वाग्रह से मुक्त होकर लिख रहा है? तो यहां हम देख रहे हैं कि बर्नी लगातार किसी भी व्यक्ति का वर्णन करता है तो उसका वर्णन करने के पहले वह अपनी कसौटी बता देता है। क्या कसौटी है? तो फतवाए जहांदार। एक पूर्वाग्रह बिल्कुल स्पष्ट है। क्या पूर्वाग्रह है? मुसलमान होने का। क्योंकि मुसलमान होने का पूर्वाग्रह है उसके मन में, तो आप देखोगे कि बर्नी हिंदुओं को तमाम प्रकार की बुराइयों से ग्रस्त बोलेगा। मोहम्मद बिन तुगलक ने सांकेतिक मुद्रा की शुरुआत किया तो सांकेतिक मुद्रा की पद्धति विफल हो गई। विफल हो गई तो क्यों विफल हो गई? तो कहता है कि प्रत्येक हिंदू का घर टकसाल हो गया था। प्रत्येक हिंदू का घर टकसाल हो गया था। गुड इवनिंग अमित। प्रत्येक हिंदू का घर टकसाल हो गया था तो क्या सिर्फ हिंदू करप्ट होते हैं? क्या मुसलमान करप्ट नहीं होते हैं? तो ये हिंदू और मुसलमान के रूप में वो चीजों को देखता है, वो बुराइयों के प्रतीक के तौर पर हिंदू को देख रहा है। क्या ये इतिहासकार की शैली है? बिल्कुल नहीं है। ये एक मुसलमान की शैली हो सकती है, ये इतिहासकार की शैली नहीं है। और इतिहासकार के बारे में कहा जाता है कि तुम्हारा अपना कोई धर्म नहीं होना चाहिए, तुम्हारी अपनी कोई जाति नहीं होनी चाहिए, तुम्हारा अपना कोई देश नहीं होना चाहिए। गॉर्डन नाम के हिस्टोरियन ने स्टेटमेंट दिया है, historian should have no nation, no caste, no religion. और यदि आप किसी देश के हो गए, किसी धर्म का हो गए, किसी जाति का हो गए, तो आप इतिहास का, इतिहास के नहीं हो सकते। हिस्ट्री will be compromised यदि आपके अंदर धर्म और जाति और देश का भाव ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। तो अब बर्नी के अंतर्गत तो अनेक भाव स्ट्रांग थे। वह मुसलमान था, वह तुर्की था, वह अभिजनवादी था, वह शरीयत को मानता था, जवाबियत और शरीयत के बीच के एक विशेष प्रकार के अंतर्संबंधों की बात मानता था। उसकी अपनी एक बहुत ही डिटेल कसौटी है, उसकी कसौटी पे आप खड़े नहीं उतरेंगे तो आप खारिज कर दिए जाएंगे। अब आप देखो कि उसके अंतर्गत जो तमाम पूर्वाग्रह हैं उन पूर्वाग्रहों में से ही आप ये पूर्वाग्रह देख सकते हैं कि वह कह रहा है कि अमीर वर्ग ही योग्य हो सकता है, अमीर वर्ग ही योग्य हो सकता है। ये कौन सी किताब में कहा? फतवा जहांदारी में। और जब तारीख फिरोज शाही लिखा तो क्या लिखा?
तारीख फिरोज शाही लिखा तो क्या लिखा? मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने शासन में गरीब पृष्ठभूमि के लोगों को भी भागीदारी दे दिया। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने शासन में हिंदू पृष्ठभूमि के लोगों को भी भागीदारी दे दिया। दोनों को उनकी योग्यता के आधार पर बड़े बड़े पदों पर बिठा दिया। अब दोनों लोग अपनी योग्यता के आधार पर बड़े बड़े पदों पर बैठ गए और यह बात बर्नी के लिए बिल्कुल ही नागवार है। बर्नी कहता है कि उसने काफिरों को बड़े बड़े पदों पर बिठा दिया है और बर्नी कहता है कि उसने नीच और कमीने लोगों को, मतलब गरीब लोग जो योग्यता के आधार पर बड़े पदों पर चले गए हैं, इन्हीं गरीब लोगों के बड़े पदों पर चले जाने के कारण वह सोच रहा था कि अमीर वर्ग के लोग, कुलीन वर्ग के लोग अब उन पदों से वंचित हो जाएंगे। इसीलिए वह कह रहा है कि मैं नाउम्मीदी में इतना निराश हो गया हूं कि मेरी आंखों से आंसू की धारा निकलती है और वही कलम की स्याही बन के कागज को रंगती है। मैंने बताया था ना कि वास्तव में उसके जीवन में इतनी पीड़ा नहीं थी कि जितनी पीड़ा वो अपनी कलम के माध्यम से दिखा रहा है। उसकी पीड़ा बेसिकली एक कुलीनवादी पीड़ा है, एक अभिजनवादी पीड़ा है। उसकी पीड़ा यह है कि एक आदमी सिर्फ और सिर्फ योग्यता के बल पर क्या बड़े पद पर जाने के लायक माना जाए, और वो कहता है नहीं माना जाए। तो आप समझ लीजिए कि तारीख फिरोज शाही में वह मोहम्मद बिन तुगलक की आलोचना करता है। तो तारीख फिरोज शाही और फतवाए जहांदारी दोनों को मिलाकर देखिए तो आपको अपने आप उसका पूर्वाग्रह समझ में आ जाएगा। गजानन माधव मुक्तिबोध बहुत बड़े कवि हुए हैं, वो लिखते हैं कि ए पार्टनर अपनी पॉलिटिक्स तो बता। तो इसकी पॉलिटिक्स समझो पहले, इसीलिए कहते हैं कि before you read a book of history you should read one paragraph about the historian. इसके पहले कि तुम इतिहास की कोई एक किताब पढ़ो, तुम इतिहासकार के बारे में एक पैराग्राफ पढ़ लो। उसका पूर्वाग्रह मैंने जानबूझ के पहले पढ़ा दिया, उसकी पृष्ठभूमि मैंने पहले आपको बता दिया ताकि आपके सामने में उसकी कलाई खुल जाए। अब आपके सामने में ये बात स्पष्ट है। फिर देखो कि वह आदमी फिरोज शाह तुगलक की बड़ी तारीफ कर रहा है, क्यों? जेल में है, क्या चाहता है? मस्का लगा रहा है, रिहा कर दो, अमीर वर्ग में शामिल कर लो, कुछ दे दो रियायतें, मिल्क इनाम इदरार दे दो। क्या ये तटस्थता की बात हो गई? नहीं। अब देखो कि तथ्यों का ब्यौरा मात्र नहीं देता हो। यहां पर देखोगे तो आपको यह बात नजर आने को है कि यदि आप मिन्हाज से तुलना करें।
मिन्हाज से तुलना करें तो आपको ये नजर आने को है कि बर्नी मिन्हाज तुल मिन्हाज सिराज की तुलना में ज़्यादा गंभीर इतिहासकार है, क्योंकि वो राजनीति का, प्रशासन का, इकोनॉमी का, आइडियाज का, इंस्टीट्यूशंस का एनालिसिस करता है। वह सुल्तानों के विभिन्न प्रकार के एक्सपेरिमेंट्स के पीछे के कारण की ओर जाता है, उनके कारणों का विश्लेषण करता है। तो इस एंगल पे जाके देखोगे तो लगेगा कि हाँ, ये बतौर हिस्टोरियन एनालिसिस के ख्याल से बेहतर है। लेकिन किसकी तुलना में? मिन्हाज उस सिराज की तुलना में। इसे आप आधुनिक इतिहासकार की कसौटी पे नहीं इतिहासकार मान सकते। आप देखेंगे कि इसके ऊपर लिखने वालों में एक तरफ हरबंस मुखिया है, हरबंस मुखिया है। हरबंस मुखिया कह रहे हैं कि तार्किक तरीके से लिखता है, तार्किक तरीके से लिखता है, और ये कुछ उदाहरण भी देते हैं उसके, जैसे कि बलबन ने यदि पश्चिमोत्तर के इलाके में दुर्गीकरण किया तो क्यों किया? क्योंकि उसे मंगोलों के हमले की आशंका थी। बलबन साम्राज्य विस्तार के लिए दिल्ली से बाहर नहीं गया तो क्यों नहीं गया? क्योंकि उसे मंगोलों के हमले की आशंका थी। ये सब लॉजिकल तरह की बातें बोल रहा है। बलबन ने अपने को जिल्ले इलाही कहा तो क्यों कहा? बलबन ने अपने शासन को नियाबत खुदाई कहा तो क्यों कहा? वो कह रहा है क्या कि वह चूंकि सुल्तान के रूप में गद्दी पर बैठ तो गया था लेकिन दास्ता से मुक्त नहीं हुआ था, उसके अंतर्गत एक कॉम्प्लेक्स था, इसलिए वो ऐसी बातें कर रहा था। यहाँ लॉजिकल बातें कह रहा है। फिर वो कहता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार नियंत्रण की नीति अपनाया तो क्यों अपनाया? तो इसलिए अपनाया क्योंकि वह चाहता है कि बड़ी मजबूत सेना बने, सेना को प्रोफेशनल बनाए ताकि वह ज़्यादा इफेक्टिव बने, और इसके लिए उसको नकद वेतन देना चाहिए। इतनी इफेक्टिव सेना बनाने की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि मंगोलों के हमले की आशंका अलाउद्दीन खिलजी के सामने थी। उसके शासन के काल में शुरुआती दौर में ही तीन बार हमले हो चुके थे। तो मंगोल के हमले की आशंका है, मजबूत सेना बनाना है, सेना को प्रोफेशनल बनाना है, उन्हें नगद वेतन देना पड़ेगा। नगद वेतन देने के लिए चांदी की पर्याप्तता नहीं है, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में उसकी कमी है।
वहाँ भी मूल्य ज़्यादा है, तो यह अफोर्ड नहीं कर सकता उनको उपयुक्त वेतन देना, तो कम वेतन देकर भी नगद वेतन देना चाहता है। ये तभी संभव है कि जब वह उनके वेतन की राशि की परचेजिंग कैपेसिटी बढ़ा दे और इसके लिए मार्केट कंट्रोल की पॉलिसी अपनाया। यानी उसने कहा कि market will not be allowed to control the price of the goods, the price of the goods will be controlled by the state. इसीलिए इसको प्राइस कंट्रोल सिस्टम भी कहते हैं या मार्केट कंट्रोल सिस्टम भी कहते हैं। मतलब प्राइस को मार्केट कंट्रोल नहीं करेगा, स्टेट कंट्रोल करेगा। तो यहां पर लॉजिकल बातें कह रहा है। मोहम्मद बिन तुगलक ने राजधानी का परिवर्तन किया तो क्यों किया? तो कहता है क्योंकि उत्तर और दक्षिण दोनों ही राज्य उसके प्रत्यक्ष नियंत्रण में आ गए थे, तो उसे लग रहा था कि दिल्ली से बैठ के दक्षिण के आंध्रा और कर्नाटक तक के इलाके को रूल करना मुश्किल हो जाएगा, तो वह बीच के किसी इलाके में अपना कैपिटल शिफ्ट करना चाह रहा है और इसीलिए वह दिल्ली से दौलताबाद की ओर जाता है कैपिटल शिफ्ट करने। लॉजिकल बातें करता है। इसी एंगल से उसकी सराहना कर रहे हैं कौन? तो सराहना कर रहे हैं हरबंस मुखिया। लेकिन दूसरा एंगल चलकर देखो तो दूसरे एंगल में चलकर देखोगे तो फरिश्ता ने उसकी आलोचना किया है। फरिश्ता ने कहा कि वो कई सारे तथ्य तो छुपा लिया। इलियट ने भी यही बात कहा कि वो कई सारे फैक्ट छुपा लेता है। जैसे फिरोज शाह तुगलक की तारीफ करना है तो फिरोज शाह तुगलक के काल की कुछ कमियां होंगी तो कमियां नहीं बताएगा। कई सारे सुल्तान जो उसके पसंदीदा हैं उनकी कमियों को छुपा लेता है। लेकिन इस संबंध में सबसे स्ट्रॉन्ग कमेंट आता है पीटर हार्डी का। पीटर हार्डी का पीटर हार्डी कह रहे हैं कि वो तो उपदेशक की तरह लिखता है और वो अपने तथ्य लेकर आ जाते हैं। हम न तो पीटर हार्डी को खारिज करेंगे न ही हरबंस मुखिया को खारिज करेंगे, जो सच है वो बता देंगे। जैसे कि आप पीटर हार्डी का उदाहरण लेकर देखिए, वो कह रहे हैं क्या कि बलबन का ब्यौरा लेकर देखिए, नंबर एक कहता है कि बलबन बहुत ही कठोर शासन चला रहा था, कठोर शासन चला रहा था। उसने मुसलमानों के प्रति भी बहुत कठोरता बरती थी। बलबन के राजत्व का सिद्धांत आप लोगों ने शायद सुना होगा और आप लोगों ने यदि पढ़ा है तो ये भी पढ़ा होगा कि बलबन ने तुर्कान चहलगानी को नष्ट कर दिया था। इस क्रम में उसने बड़े बड़े तुर्की अमीर को या तो कठोर दंड दिया या तो मार ही दिया। तो यहाँ से बलबन के प्रति उसके मन में कुछ क्षोभ है, और जब क्षोभ है तो क्या लिख रहा है कि बलबन का बेटा मंगोलों के हमले में, उसका बेटा का नाम मोहम्मद था, बलबन का बेटा मोहम्मद मंगोलों के हमले में इसलिए मारा गया क्योंकि इसने मुसलमानों के साथ कठोर व्यवहार किया था। ये क्या हिस्ट्री की बात हुई? और ये भी रियलिटी है। तो हार्डी भी अपने मुताबिक तथ्य खोज रहे हैं और हरवंश मुखिया भी अपने मुताबिक तथ्य खोज रहे हैं। दोनों ही तथ्य इसी की तारीख फिरोज शाही में मौजूद है। कहता है क्या कि मंगोलों का हमला जब हुआ बलबन के काल में तो इसका राज्य मंगोलों के हमले का शिकार होने से बच गया। वो क्यों बच गया भाई? तो इसलिए बच गया क्योंकि यह ईश्वर में विश्वास करने वाले गॉड फियरिंग मुसलमानों की नियुक्ति किया था उस अभियान के लिए। गॉड फियरिंग मुसलमान की नियुक्ति करने से कैसे बच गया भाई? तो कहीं ना कहीं युद्ध में गॉड की भूमिका तुम देख रहे हो। तो फिर तो वही मिनहाज उस सिराज की शैली हो गई कि मिनहाज उस सिराज से पूछा गया कि दिल्ली में तुर्की सत्ता की स्थापना कैसे हो गई, तो बोला वो तो खुदा का कर्म है। तो God is brought into the battle field. तो ये हिस्ट्री राइटिंग का स्टाइल नहीं होता है। हिस्टोरियन इस बात को सुनेगा तो हंस देगा और हंसी का पात्र बन जा रहा है आज के इतिहासकारों की दृष्टि में बर्नी। और दोनों बातों को आप एक साथ जोड़ के देख लीजिए कि जीत गया क्योंकि गॉड फियरिंग लोगों को अपॉइंट किया, और बेटा मर गया क्योंकि क्योंकि मुसलमानों के प्रति कठोरता बढ़ती थी। हिंदुओं के प्रति कठोरता बढ़ने से कुछ नहीं होगा, मुसलमान के प्रति कठोरता बरतने से भगवान नाराज हो जाते हैं। ये है बलबन के बारे में बर्नी का नजरिया। अब इसके बाद देखो वो कहता है कि, और इसी का नतीजा ये भी निकलता है कि वो मुसलमानों के प्रति जो कठोरता बरता था, इसी का परिणाम ये भी निकला कि बलबन के मरने के ठीक बाद उसका वंश का शासन समाप्त हो गया। मुसलमानों के प्रति कठोरता बरती इसलिए बलबन के मरने के चार वर्ष के ही अंतराल में उसके वंश की सत्ता खत्म हो गई और खिलजी वंश की सत्ता स्थापित हो गई। अब आप ये अंदाजा लगा लिए मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में क्या कह रहा है। मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में कह रहा है कि उसके राज्य में लगातार विद्रोह होते रहे, सभी कॉर्नर से विद्रोह हो रहे थे। क्यों? बोला इसलिए विद्रोह हो रहे थे क्योंकि वह हिंदुओं के साथ होली खेल रहा था, होली खेलता था। वह बुद्धिवादियों के बुद्धिवादियों की राय मानता था।
यहाँ यह भी बात नहीं कही जा रही है कि हिंदुओं के साथ में होली खेला तो मुसलमान नाराज हो गए, मुसलमान नाराज हो गए तो मुसलमानों ने विद्रोह किया, ये एंगल नहीं है। एंगल यह है कि चूंकि यह ईश्वर में विश्वास नहीं करने वाले लोगों के साथ सदा सही व्यवहार किया, इसलिए ईश्वर इससे नाराज हो गए और इसीलिए इसके साम्राज्य में चतुर्दिक विद्रोह हो रहे थे। ये हिस्टोरियन को बिल्कुल नहीं पचेगा। अलाउद्दीन खिलजी के वंश की सत्ता भी क्यों खत्म हो गई? पता अलाउद्दीन खिलजी के मरने के चार वर्ष में उसके वंश की सत्ता खत्म हो गई। क्यों? क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी भी ईश्वर में विश्वास करने नहीं करने वाले लोगों को ऐसा करने दिया। मतलब जो हिंदू थे, जो ईश्वर में विश्वास नहीं करते थे, उन हिंदुओं को उसने कठोरता पूर्वक मुसलमान बनने के लिए फोर्स नहीं किया, इसीलिए उसके वंश की सत्ता उसके मरने के चार वर्ष में ही खत्म हो गई। और फिर अगला पॉइंट यह है कि आखिर वो कामयाब क्यों हुआ? वो कामयाब क्यों हुआ? तो कहता है कामयाब तो इसलिए हो गया क्योंकि दिल्ली में जब वो शासन चला रहा था तो उसमें दिल्ली में निजामुद्दीन औलिया थे। निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही हैं, उन्हें खुदा के मित्र हैं, फ्रेंड ऑफ गॉड हैं। क्योंकि फ्रेंड ऑफ गॉड निजामुद्दीन औलिया, महबूब इलाही निजामुद्दीन औलिया दिल्ली में मौजूद थे, तो ईश्वर का प्रकोप नहीं हुआ, तो इसलिए वो कामयाब हो गया। किसी सिरे से इतिहासकार को धंसने वाली बात नहीं है। अतः हम बरनी के अंदर दोनों तरह की बातें देखते हैं। कहां तो वह फैक्ट की लॉजिकल व्याख्या करता है और कहां तो वह एकदम ही डिडक्टिव बातें करने लगता है, लगता है कि सही में वह एक आलिम है। अब एक स्टूडेंट ने बोला था कि वह इतिहासकार के रूप में मुझे आलिम दिख रहा है, तो आपको एक बात समझ में आ गई होगी कि हाँ, आलिम वाली तालीम लिया था, इसीलिए उसके इतिहास की दृष्टि के ऊपर आलिमाना जो लहजा है वह भारी पड़ गया। इसकी तुलना जब आप करते हो, बरनी की तुलना जब आप करते हो, तो कई जगह पर कल्हन आपको बरनी से ज्यादा इतिहास दृष्टि से संपन्न नजर आएगा कई जगहों पर। हालांकि कल्हन की किताब के अंदर कई ऐसे अध्याय हैं जहां कि वो इतिहासकार नहीं बल्कि सीधे सीधे कवि लगता है और काल्पनिक बातें करता रहता है, अनुश्रुतियों पर आधारित अपनी बातें करता रहता है। हाँ जी, तुम आ, तुम ही बोली थी, हाँ। तो कई जगह पर वो काल्पनिक बातें करता रहता है, लेकिन बर्नी ये, ये कलहन जब अपने काल के करीब पहुंचता है, अपने युग के करीब पहुंचता है, तो वह तथ्य आधारित बातें करता है, तथ्य के साथ स्रोत बताता है, स्रोतों के अंतर्गत पूरा तात्विक स्रोत भी बताता है। वह यथासंभव राग और द्वेष से मुक्त होकर विवेचना करता है। मैं ये नहीं कह सकता कि वो हंड्रेड परसेंट प्रेजुडिस फ्री था, उसके अंतर्गत भी थोड़ा सा पुरुषवाद है, थोड़ा सा ब्राह्मणवाद है, लेकिन इतना स्ट्रांग नहीं है जितना कि बर्नी में है। दूसरी बात आप देखोगे कि मिन्हाज की तुलना में बर्नी ज्यादा बढ़िया हिस्टोरियन है, क्योंकि मिन्हाज एक रोजनामचा लेखक की तरह लगता है, बर्नी कम से कम एनालिसिस की ओर जाता है। किंतु आधुनिक इतिहासकार की कसौटी पर देखें तो वह हमें खारिज करने के लायक नजर आता है, वह एक उपदेशक नजर आता है। लेकिन जब हम खारिज करने की बात करेंगे तो हम ये जरूर कहेंगे कि बेसिकली हमें टोटलिटी में इसका खंडन नहीं करना चाहिए। जब हम सुप्रीम कोर्ट के कई सारे मुकदमों का अध्ययन करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट कहा करता है कि यदि कोई कानून किसी सीमा तक गलत है तो वह उस सीमा तक नल एंड वॉइड हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा कानून ही रद्द हो जाता है, जिस सीमा तक वह संविधान या संविधान की आत्मा का उल्लंघन करता है उस सीमा तक वह नल एंड वॉइड हो जाएगा। तो बर्नी भी उस सीमा तक नल एंड वॉइड होने के लायक है जहां कि वह हमें इतिहासकार की कसौटी पे खरा उतरता नहीं नजर आता है। हम पूरे के पूरे बर्नी और बर्नी की किताब को खारिज नहीं करेंगे। और तब हम देखते हैं कि जब आप मुगल काल में जाओगे तो मुगल काल में आपको अबुल फजल मिलेगा। आप अबुल फजल से कंपेयर करके देखो, अबुल फजल की अपनी कमियां हैं, वो दरबारी है, तो अबुल फजल की कमियों की ओर अभी मैं आपको नहीं ले जाऊंगा, लेकिन मैं आपको यह जरूर कहना चाहूंगा कि अबुल फजल हिंदुस्तान को अपना देश मानकर इतिहास लिख रहा है। बर्नी का वही लहजा है जो रामधारी सिंह दिनकर ने लिखा था सामान्य मुसलमानों के लिए उस युग में कि तन भारतीय मन ईरानी, तन भारतीय मन ईरानी, मध्य एशिया से ही अभी तक इसका मन जुड़ा हुआ है। हिंदुओं के प्रति इतनी घृणा इसीलिए इसके मन में है और इसी का कॉन्टेम्प्ररी है, इससे बल्कि कुछ साल पहले ही पैदा हुआ है बारह सौ तिरपन में अमीर खुसरो, उसकी सोच बिल्कुल अलहदा है। अमीर खुसरो कोई क्रांतिकारी व्यक्ति नहीं है, चूंकि वह आदमी दरबारी है इसीलिए वह दरबार में जिसके दरबार में रहेगा उसका गुणगान करेगा, लेकिन बावजूद इसके उसका अपना एक हृदय है, एक मन है, जो जब आजाद होता है, जब उसे मौका मिलता है तो वह गैर धर्म के लोगों के प्रति भी सम्मान का भाव प्रकट कर देता है। लेकिन इसके अंतर्गत तो हिंदू के प्रति इतनी घृणा है।
दूसरी जाति के मुसलमानों के प्रति भी उतनी घृणा है कि इसके अंदर इतिहास का वास निष्पक्ष भाव से हो ही नहीं सकता है। जिस आदमी के अंदर पूर्वाग्रह जितना कम होगा वह आदमी इतिहासकार उतना अच्छा होगा, जिसमें पूर्वाग्रह बरनी के बराबर होगा वो आदमी अच्छा इतिहासकार हो ही नहीं सकता। आज की चर्चा मैं यहीं पर ख़त्म कर देता हूं और उम्मीद है कि आप लोगों को बरनी समझ में आ गया होगा। और फिर कभी किसी और टॉपिक के साथ आप लोगों को यदि किसी जगह पर कोई कठिनाई नज़र आ रही हो तो आप लोग अपना कमेंट कर दीजिएगा। मैं एक फ्री टाइम निकाल कर आपके कमेंट बॉक्स में जाकर सारे लोगों का कमेंट देख लूँगा। यदि किसी तरह का प्रश्न मुझे इनवाइटिंग लगा तो मैं आपका जवाब ज़रूर करूँगा। दूसरी ओर ये कि आप में से कई सारे लोग कुछ कुछ पूछ रहे थे कोर्सेज के बारे में, तो उन लोगों को यही कहूँगा कि आप लोग Sihanta IAS academy का ऐप डाउनलोड कर लीजिए। जो लोग Sihanta IAS academy का यूट्यूब चैनल अभी तक में सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिए। और यदि किसी लोगों को लगता है कि इस जानकारी को और भी लोगों का साथ शेयर करना चाहिए तो शेयर करिए। मैं इस विषय के ऊपर बिल्कुल स्पष्ट हूँ, तभी तो इसे यूट्यूब पर लेकर आया हूँ। बाकी हमारा रेगुलर क्लास हमारे ऐप पे ही चलता है, तो ऐप के बारे में और कोई डिटेल जानकारी चाहिए तो आपको पहले ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। बस इतनी ही जानकारी आज तक के लिए। धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।